ओए माँ, दीदी भगवान को जगा रही है, अब मुझे भी जगाएगी।
भगवान, मेरी बहन की पढ़ाई का आखिरी साल है, उसे इस साल भी पास कर देना। इस दुनिया में मेरी बहन के सिवा मेरा कोई नहीं है, मुझे अपनी कोई परवाह नहीं। दिन रात एक ही आस में जी रही हूँ कि मेरी बहन जिंदगी में बहुत उन्नति करे, खूब पढ़े, बस यही एक प्रार्थना है।
ललिता, चल चलो, सुबह हो गई। पढ़ाई करने वालों को जल्दी उठना चाहिए, नहीं उठेगा तो पास कैसे होगी? हाँ
ठेंगा, जल्दी उठने से क्या सब पास हो जाते हैं? अगर ऐसे ही हो तो रात भर सोए क्यों? साइंस के असूल के अनुसार पढ़ाई शुरू करने से पहले दिमाग की मशीन को आराम मिलना चाहिए। इससे मशीन ठंडी हो जाती है और तब जाकर नई बात अंदर जाती है।
बस बस, ये उटपटांग कहानियां सुनाकर मुझे बेवकूफ मत बना। ये रहा ब्रश, जल्दी ब्रश कर। गर्म पानी तैयार है, जल्दी नहा ले। और नाश्ते के लिए पूरी बनाई है, जल्दी।
पूरी। Colgate dental cream, Colgate dental cream, दांतों को चमकदार और तेज करने के लिए कोलगेट डेंटल क्रीम इस्तेमाल कीजिए। टंग टंग। दीदी, जरा मेरे बालों में कंघी करो ना।
अब तो बड़ी हो गई है, अपने हाथों से कंघी किया कर।
ओह दीदी, कभी पहले तुमने मुझे कंघी करने दी है? कंघी क्या कुछ भी करने देती हो? मेरे कपड़े तुम धो देती हो, यहाँ तक कि रात को सोते समय बिस्तर भी तुम ही बिछा देती हो। सुबह से शाम तक तुम मुझे करने ही क्या देती हो सिवाय पढ़ाई करने के। पढ़ाई पढ़ाई पढ़ाई। हाँ
हाँ हाँ, तू सिर्फ पढ़ाई कर। और मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी इच्छा है कॉलेज का बी एस सी या सी एस सी क्या नाम होता है, <laughs> वो पास कर।
दीदी, मेरे बी एस सी पास करने से तुम्हें क्या फायदा है?
तो पास हो जाएगी तो तेरी जिंदगी संवर जाएगी। हर माँ अपने बच्चे का जीवन सुधारने के लिए अपनी सारी जिंदगी लगा देती है, तो क्या वो औलाद से उस मेहनत, उस प्यार का कोई फायदा चाहती है? और फिर बड़ी बहन माँ से कम थोड़ी होती है। इसलिए पगली, तू खूब पढ़, अपनी पढ़ाई भी और मेरे हिस्से की पढ़ाई भी तू कर ले। तेरे हिस्से का घरेलू काम और अपने हिस्से का घरेलू काम मैं करूंगी। अरे बुद्धू, चुप क्यों है? अरे तेरी आंखों में आंसू।
दीदी, तुम्हें माँ कहना अच्छा तो नहीं लगता, लेकिन तुम मेरे लिए माँ से भी महान हो। बल्कि
बल्कि भगवान की तरह हो। बस बस रहने दे, जल्दी से तैयार हो जा और कॉलेज भाग। हाँ, मुझे पार्वती जी के घर जाना। अरे हाँ, अलमारी पर दो रुपया रखे हैं, लेती जाना। हाँ।
अरे हुआ क्या? अभी तो तेरे फसल की कटाई हुई है, पैसा भेजा था, मिला नहीं क्या?
अरे वही तो रोना रोने आई हूँ, सारा पैसा काम में छीन के ले गया।
हैं? छीन के ले गया?
हाँ, मेरा पोता पैसा का दुश्मन है, कहीं भी छुपा के रखो ढूंढ लेता है। अरे मेरे घर में रावण पैदा हुआ है, रावण।
अरे तू काहे को फिक्र करती है? आपके पैसा मांगने आए ना तो उससे कहना कि जमीन की देखभाल के साथ साथ पैसे का लेन देन भी रघुवीर देखता है। मेरे पास भेज, ऐसा रास्ता दिखाऊंगा कि कभी भूल कर गलत रास्ते पे नहीं जाएगा। जा तू जा।
नमस्ते चाचा जी। नमस्ते दादी जी।
खैरियत तो है, तूफान मेल की तरह चली आ रही है।
चाचा जी आप फौरन उठिए।
कहाँ जाना है?
आप फौरन पार्वती जी के घर जाइए, वो अपने आम के बाग के बारे में आपसे कुछ फैसला कराना चाहती हैं।
अच्छा तो बोल, आधा घंटे में आता हूँ, कुछ लोग बैठे हैं।
पहुंच जाएंगे ना, नहीं तो खामखा मेरी नाक कट जाएगी।
अरे तेरी नाक सारे गांव की नाक है, इस नाक को मैं कभी कटने दे सकता हूँ?
नहीं।
नहीं ना, चल भाग चल।
चाची, चाची,
अरे ओ तूफान मेल, इधर आ, इधर आ। वो मंदिर गई, अंदर कहाँ जा रही है? चल।
तो आप उनसे कह देना कि मैं कल आकर मिर्ची पीस दूंगी, क्योंकि आज मुझे बहुत काम है।
हाँ। अच्छा।
सीता चाची के यहाँ मसाला पीसना है और शीला चाची के यहाँ शादी है, कपड़े में जरी लगानी है, और फातिमा चाची के यहाँ।
बस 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 बस, सब बोल दूंगा। जो तूने बोला वो भी बोल दूंगा, जो नहीं बोला वो भी बोल दूंगा। जा।
जरूर बोलेंगे ना, बोलना मत।
हाँ। अरे हाँ बोल दूंगा नानी मेरी, जा।
हाँ।
<laughs> क्या लड़की है चाची, हर एक का काम अपना धर्म समझती है, सारे गांव को अपना रिश्तेदार समझती है। मैंने इसको कभी इनकार करते हुए नहीं देखा। मेरी दुआ है कि भगवान सारी जिंदगी इसके रास्ते में खुशियों के फूल बरसाता रहे।
गंगू गंगू, राम बाबू आ रहे हैं, जल्दी जाकर एक टोकरी लाल लाल गाजर लेकर आ और बाग से आम भी लेकर आना।
जी। अच्छा जी।
हाँ गंगू जल्दी आना, उनके आने का वक्त हो गया है।
हाँ जी।
मैं उनके लिए गाजर का हलवा बनाती हूँ और आम का रस भी तैयार करती हूँ, उनको बहुत पसंद है।
Thank you, thank you Janaki. मुझे क्या क्या पसंद है ये मुझसे ज्यादा तुम याद रखती हो। हाँ?
तुम, ओह, मेरा मतलब है आप।
ए जानकी, ये छह साल के अंदर मैं तुमसे आप कैसे हो गया? हाँ? अरे भाई मैं तुम्हारे लिए वही पुराना राम हूँ, सेम ओल्ड राम।
अरे आ गया तो खुश रहो, कितना दुबला हो गया है।
अरे नहीं माँ, ये तो ऊपर वाले ने हर एक माँ की आंख में ऐसा चश्मा लगा रखा है जिससे जब भी वो अपनी औलाद को देखती है उसे वो दुबला ही नजर आता है। अच्छा ये बताओ, तुम्हारी तबीयत कैसी है?
मेरी तबीयत और ये घर दोनों जानकी की निगरानी में थे, इसलिए सब कुशल है।
अरे ललिता आओ आओ आओ, स्वागतम। ये लो सोडा।
जग्गू भैया, बस कब आएगी?
हाँ, इस देश में बसों के बारे में क्या कह सकते हैं, कब आती है कब जाती है भगवान भी नहीं बता सकता।
<laughs> अरे भगवान क्या, मैं बताती हूँ। अगर चित आया तो बस अभी आएगी, पट आया तो देर से आएगी। अरे चित चित <laughs> ये लो।
बस आगे ललिता, जाओ कॉलेज जाओ।
अरे रुको रुको,
जल्दी चलो, ज्ञान दे।
गुलगुले, हम लड़कियों पे फूल मारेंगे और फूल के बदले अगर वो हमें मारने की कोशिश करे तो हमें मार खाने से बचा लेना।
हाँ गुरु, ये कोई नई बात थोड़ी है।
आओ, हम इस गली पर चंपा कली फेंक कर इसकी दिल की गली में घुस जाएंगे।
अरे बड़े बदतमीज आदमी, कुछ अकल वकल है कि नहीं?
आओ, अकल है तभी तो फूल मारा है, नहीं तो पत्थर नहीं मारता। और कैसा लगा मेरा डायलॉग?
तेरा डाला कितना बदसूरत है जितना तेरा मुंह।
आओ आ आ आओ सत्तूरे, देखो मोटा परोठा चला रहा है। इसकी छोटे फूल से तसल्ली नहीं होगी, इसे तो भारी भरकम गुलदस्ता चाहिए।
अबे ओ बदमाश कहीं का, दांत तोड़ दूंगी।
आ? आओ, दांतों को गिर जाने दो, मुझे सिर्फ अपनी फौलादी बाहों में उठा लो। कैसा लगा मेरा ये डायलॉग?
बिल्कुल बेहुदा।
आओ आओ कटोरे, हाँ। हमारे गांव की रानी आ रही है, हम इसको फूलों की माला डालेंगे। आओ आओ।
अरे ये क्या बदतमीज, होश में तो हो, ठीक है ना तबीयत?
अरे मेरी तबीयत में तुम्हारी मोहब्बत है, अगर तुम्हारी मोहब्बत मेरी मोहब्बत से मिल जाए तो ये मेरी किस्मत है। आ, कैसा लगा मेरा ये डायलॉग?
अगर मैं तुम्हारे मुंह पर एक जोरदार थप्पड़ मारूं तब कैसा लगेगा तुम्हें वो थप्पड़?
आओ
इडियट।
आओ, घमंडी लड़की, तुमने कामेश का अपमान किया है। अब देख मैं इस अपमान का तुमसे किस तरह से बदला लेता हूँ।
क्या करेगा? जरा गांव आना, रघुवीर चाचा से कहकर इतनी पिटाई कराऊंगी कि साल भर टूटी हुई हड्डियां लेकर हॉस्पिटल में पड़ा रहेगा।
इसीलिए मैं तुम पर हमला नहीं करूंगा। मेरा चेला कालू कलंक कलकत्ते वाला कसाई है, वो तुम पर हमला करेगा। वो तुम्हारे शरीर के छोटे छोटे टुकड़े बनाएगा और मैं उसे भून भून कर आओ आओ खाऊंगा।
ऐसा वो बाद में देखा जाएगा, फिलहाल तुम अपनी खैर मनाओ।
हाँ।
लड़कियों, चलो शुरू हो जाओ, चलो।
आओ
<laughs> राम, इस गांव को, इसके रहने वालों को हमेशा तुम पर गौरव रहेगा। अरे ये गांव का पहला लड़का है जिसने वकालत पास की है शहर जाके, वरना बाकी तो सब लुच्चे लफंगे हैं। इस गांव को हमेशा तुम पर नाज रहेगा।
चाचा जी, आप शायद नहीं जानते, मेरी पढ़ाई पूरी करने, मेरे वकील बनने में एक इंसान का बहुत बड़ा हाथ है, और वो है जानकी। अगर ये माँ की देखभाल न करती तो मेरा मन पढ़ाई में कैसे लगता? मैं जो दिन रात जान लगाकर पढ़ाई कर सका, वो सब तुम्हारी मेहरबानी का नतीजा है जानकी।
यह क्या कह रही हैं आप? आपकी माँ ने आपको शहर भेजा, पढ़ाया लिखाया, मेहनत आपने की, इसमें मेरी मेहरबानी कैसी?
तूने सही कहा बेटे, तेरी गैर मौजूदगी में इसने मेरी बहुत सेवा की। औलाद से बढ़कर सुबह शाम मेरी ही देखभाल करती रही।
भाई वो तो है, लगता है इसे भगवान ने दुनिया की सेवा करने के लिए, देखभाल करने के लिए पैदा किया है। अब देखो ना, सारे गांव की सेवा एक तरफ करती है, अपनी बहन को दूसरी तरफ पढ़ाती है। वो भी पढ़ाते पढ़ाते शहर भेज दिया कॉलेज में, और वो लड़की यहाँ से शहर अकेली जाती है और अकेली वापस आती है। है किसी में इतनी हिम्मत?
अच्छा, वो छोटी सी ललिता अब इतनी बड़ी हो गई है कि कॉलेज में पढ़ती है, वो भी शहर में। भाई कमाल है।
मैं अपने चेले कालू कलंक कलकत्ते वाले कसाई को भेजूंगा और वो तुम्हारे शरीर के छोटे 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 टुकड़े करेगा और मैं उसे भून भून कर आऊ खाऊंगा।
अरे वाह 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 खेल शुरू हो गया, वाह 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 खेल शुरू हो गया। कुछ मुझे मिला और कुछ खो गया, कुछ मुझे मिला और कुछ खो गया। मुलाकात है ये रात है प्यार की।
आ, सुनिए मिस, टाइम क्या हुआ है?
देखो, ज्यादा चालाकी मत दिखाओ, मुझे सब मालूम है। तुम सिर्फ राह चलती लड़कियों का पीछा करते हो और उन्हें अकेला पाकर बेहुदा गाने गाते हो।
आ, आपको गलत फहमी हुई है मिस, ये गाना मैं नहीं किशोर कुमार गा रहा है।
आ, आ, गाना किशोर कुमार का है वो तो मालूम है, और कलाई पर जो घड़ी बंधी है वो भी शायद किशोर कुमार की है।
जी नहीं, ये मेरी है, लेकिन बंद है। देखिए ना, बारह बजे हैं।
वो तो वो तो तुम्हारी शक्ल पर भी बज रहे हैं। देखो मिस्टर, मुझे मालूम है तुम कौन हो। कालू कल्लन कलकत्ते वाले गुंडे कसाई हो। उस बेवकूफ ने तुम्हें मेरा पीछा करने को भेजा है, लेकिन तुम्हें नहीं मालूम, अगर तुमने यहाँ मुझे हाथ भी लगाया तो तो मैं।
कालू कल्लन कलकत्ते वाले गुंडे कसाई, इस छोकरी का सूट ढीला लगता है।
देखिए, एक गुंडा कब से मेरा पीछा कर रहा है, मेरी मदद कीजिए। अरे ये क्या कर रहा हो, छोड़ो मुझे।
हे!
आओ धत्तूर रे, बहुत धाम धुड़ुम की आवाज आ रही है, लगता है हमारे आदमी से बहुत पीट रहे हैं, जरा देखो।
हाँ गुरु,
गुरु उल्टा खेल हो गया, मार रहा है और हमारे आदमी पिट रहे हैं।
आओ, हमें फौरन एक काम करना चाहिए।
वो क्या?
भाग जाना चाहिए।
भागो भागो भागो।
भाग साला भाग।
अरे राम बाबू, आप शहर से कब आना हुआ?
कल ही आया हूं
आपकी माता पार्वती जी की तबीयत कैसी है?
जी, अच्छी है, चलता हूं।
राम बाबू पार्वती जी के लड़के हैं। ओह गॉड,
क्या तूने राम बाबू को गाली दी? तेरी हिम्मत कैसे हुई?
तो तो मैं क्या करती? इतनी मुद्दत के बाद उन्हें देखा तो तो पहचान न सकी।
नहीं पहचाना मानती हूँ, मगर गालियां देने की क्या जरूरत थी? उनको गुंडा मवाली जो मुंह में आया बक दिया, दिमाग चल गया तेरा।
दीदी ये तो भयंकर गलती हो गई, अब मैं क्या करूं?
जो मैं कहूंगी वही करोगी।
क्या?
चलो इसी वक्त उनके घर चलो, उनके पैर पकड़ो और माफी मांगो।
नहीं, मैं नहीं आऊंगी उनके घर। अब उनका सामना करते हुए तो मुझे बहुत शर्म आएगी।
आहा, शर्माएगी?
हाँ।
गालियां देते वक्त शर्म नहीं आई, माफी मांगते वक्त शर्माएगी? चलो।
दीदी दीदी प्लीज मैं नहीं आऊंगी।
अरे आएगी कैसे नहीं?
दीदी बात तो सुनो। नहीं दीदी प्लीज सुनो तो।
वो बैठे हैं, आसपास में कोई नहीं है, फौरन जा और माफी मांग।
नहीं दीदी,
जाओ।
<laughs> तुम अंदर कैसे आ गई? ये गुंडे का घर है। जो गुंडा तुम्हें रास्ते में सता सकता है वो तुम्हारे साथ अपने घर में न जाने क्या क्या कर सकता है।
सॉरी सर, मुझसे मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई।
अरे क्या गलती हो गई? तुमने मुझे गुंडा कैसे समझ लिया?
अब
साफ सुथरे कपड़े पहने हुए हैं, शक्ल भी अच्छी खासी है। यारों का कहना है अब भी मौका है, कोशिश करो तो हीरो बन सकते हो, और तुमने हीरो को गुंडा समझ लिया? हाँ,
तुम तो आ, आप आप तो सचमुच के हीरो हैं।
सचमुच का हीरो तो फिर गालियां देने की जरूरत क्या थी?
हाँ, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, इसीलिए तो माफी मांगने आई हूँ।
अरे अरे ब, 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 बंद करो ये रोना धोना। तुम्हें इतनी आसानी से माफी नहीं मिल सकती। पहले मैं जो कहता हूं वो करो, फिर माफी मिल सकती है।
कहिए मुझे क्या करना होगा?
इधर आओ, अरे इधर आओ ना, अरे इधर आओ। ये जगह देख रही हो? देख रही हो ना? यहां पर पप्पी दो।
अच्छा।
दादी माँ, दादी माँ, वेदों पुराणों में भक्त शबरी के बारे में लिखा है जो बहुत दयालु थी।
अरे अरे क्या हो गया, बोलना। हाँ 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 हाँ।
आप भी बिल्कुल उसके जैसी दयालु हैं।
अरे अरे कैसी बातें करता है, कहाँ सबरी कहाँ मैं, भला मेरा उसका क्या मुकाबला।
कैसी बातें करती हो दादी माँ, वो शबरी और मेरी इस दादी माँ में कितनी आदतें मिलती जुलती हैं। वो शबरी अपने राम के लिए फल इकट्ठा करती थी और ये मेरी दादी माँ अपने कमेश के लिए धन इकट्ठा करती है। करती हो ना दादी माँ?
अरे मेरे शैतान पोते, मैं सब समझती हूँ। शबरी फल इकट्ठा करती थी, मैं भी तुझे फल खिलाती हूँ, खा और जा।
दादी माँ,
देख मुझे तंग ना कर, मेरे पास पैसे नहीं है। सारे पैसों का लेन देन और रखवाली रघुवीर के पास है, उन्हीं के पास जा, उन्हीं से मांग।
बुढ़िया, तू बुढ़िया नहीं सड़ी हुई चिड़िया है। तू चाहती है कि मैं रघुवीर के पास जाकर पैसों के लिए झगड़ा करूं और वो मुझे धक्के मार मार के निकाल दे। बुढ़िया, पैसे लूंगा तो तुझसे लूंगा और अभी लूंगा, नहीं देगी तो इतना मारूंगा लाठी से, इतना मारूंगा कि तेरी टेढ़ी कमर सीधी हो जाएगी, सीधा नर्क में पहुंच जाएगी। दे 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 ओ बुढ़िया, ओ बुढ़िया, ओ बुढ़िया, आ, आ,
ठहरो, ठहरो,
खामोश, ये क्या कर रहे हो?
आ, आओ।
देख बेटी, ये मुझे जान से मार डालना चाहता है।
नहीं, ये बुढ़िया झूठ बोल रही है। मैं तो सिर्फ ये देख रहा था मेरी ये लाठी मजबूत है या बुढ़िया का सर। आ,
तुम्हें शर्म नहीं आती अपनी दीदी पर हाथ उठाते हुए? एक तो दिन भर आवारागर्दी करते हो, ये एक पैसा कमा कर नहीं ला सकते हो, और ऊपर से बेचारी बुढ़िया पर जुल्म करते हो। मैं अभी रघुवीर चाचा से तुम्हारी शिकायत करती हूँ और वो पुलिस में तुम्हारी शिकायत करके तुम्हें जेल में बंद करवा देंगे।
आओ आओ पुलिस, नहीं ऐसा मत करना, मुझे अपनी गलती का एहसास हो रहा है। आइंदा मैं अपनी दादी माँ को भगवान की तरह पूजूंगा।
अगर दोबारा ऐसी हरकत की तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी।
दादी माँ, दादी माँ,
हाँ।
दादी माँ, मुझे मुझे भूख लगी है।
हाँ हाँ तो चलना, खाना देती हूँ, चल।
एक बात तो बताना भूल ही गया कि रात को मेरे सपने में दादाजी आए थे।
कौन सी बात बेटा? हाँ हाय राम। हाँ क्या?
हाँ, वो बोले कि वो चांदी की थाली में खाना खाया करते थे जिसके बीच में सोना लगा है।
हाँ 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 हाँ
मुझसे बोले आज से तू उसी चांदी की थाली में खाना खाया कर।
हाँ। अरे तो ये कौन सी बड़ी बात है, आज मैं तुझे उसी थाली में खाना दूंगी। आ।
आओ, जय हो चांदी की थाली। अब दादी माँ, जब मैं चांदी की थाली में खाना खाने के लिए तैयार हूँ तो बिल्कुल दादाजी नहीं लगता।
हाँ हाँ। अरे बेटा क्या कहते हो, बिल्कुल हूबहू ऐसे ही लगते हो। वो भी चौकड़ी मार के ऐसे ही बैठते थे, इसीलिए मैंने उनके पसंद की सारी चीजें बनाई है। उन्हें आलू दम बहुत पसंद थे, वो भी बनाए।
आओ
उन्हें बैगन का भरता बहुत पसंद था, वो भी बनाया। और उन्हें बघाड़ी हुई दाल बहुत पसंद थी, वो भी बनाई। और उन्हें दही बहुत पसंद था, ये लाई हूँ ले।
आओ।
हाँ?
और दादी माँ, मुझे चांदी की थाली बहुत पसंद है।
हाँ? क्या?
हाँ, और मैं इसे बेचने के लिए जा रहा हूँ।
अरे क्या कर रहा है?
आओ।
अरे पापी ये क्या कर रहा है?
अरे क्या कर रहे हो? मेरा कलसा वापस करो ना।
तुम पर मेरा उधार बाकी है, जब तक तुम मेरा उधार नहीं चुकाओगी मैं तुम्हें यह कलसा नहीं लौटाऊंगा।
उधार? कौन सा उधार?
अरे वाह, इतनी जल्दी भूल गई।
मगर बोलो ना कौन सा उधार है?
तुम पर मेरी एक मीठी मीठी पप्पी उधार है, जब तक तुम उसे सूद समेत नहीं लौटाओगी मैं ये कलसा तुम्हें नहीं दूंगा, बल्कि इसे नदी में फेंक दूंगा।
नहीं, प्लीज मेरा कलसा मुझे वापस कर दो ना, नहीं तो मेरी दीदी मुझे छुट्टी कर देगी।
तुम्हें ये कलसा चाहिए तो फिर मेरी पप्पी दो, तो फिर चलाइए नदी में।
और अगर मैं ना दूं तो?
तो फिर जल्दी करो, मुझे और भी बहुत काम कर रहे हैं, जल्दी करो, हरी अप। अरे हरी अप, कमान। अरे कोई नहीं देख रहा, आजा। हाँ।
मेरा कलसा!
अरे छोड़ो उसे, जो तुमने मुझे दिया है ना उसके लिए मैं तुम्हें हजारों कलसे दिलवा दूंगा।
हजारों कलसे?
अच्छा माँ, मैं चलता हूँ।
अरे ठहर जा बेटे, नई नौकरी है, स्कूटर भी नहीं खरीदी है, इस शुभ घड़ी में जानकी को सामने से गुजरने दे।
मैं मैं क्यों माँ जी?
हाँ हाँ, तुम, सारा गांव कहता है कि तुम अच्छी शुगन वाली हो, सामने से गुजरोगी ना तो कोई लाभ होगा।
तुम ठीक कहते हो बेटे, जानकी को सामने से गुजर जाने दो, क्या पता तुम्हें जिंदगी का सबसे बड़ा खजाना मिल जाए।
अगर ऐसा खजाना मिल गया तो मैं सब इसे दे दूंगा। ओके, चलो सामने से गुजरो भाई। मिल गया, मिल गया, खजाना मिल गया।
खजाना मिल गया?
हाँ, आज एक देवी ने कहा था कि तुम्हें रास्ते में बहुत बड़ा खजाना मिलने वाला है।
कहाँ है खजाना?
खजाना दिख तो गया, बस मिलना बाकी है। तुम कहाँ जा रही हो?
कॉलेज। और कहाँ?
अरे लेकिन जाओगी कैसे? आज तो बसों की हड़ताल है, हर लड़की को अपने साथी लड़के से लिफ्ट लेनी पड़ रही है।
अच्छा।
अरे बाबा, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये तो आज के पेपरों में आया है, आज की स्पेशल रेडियो न्यूज में आया है।
हाँ हाँ हाँ, मुझे सब मालूम है, तुम झूठ बोल रहे हो।
लो, झूठ बोलकर मुझे कौन सा पद्मश्री मिल जाएगा? अगर विश्वास नहीं आता तो जग्गू से पूछ लो। जग्गू,
हाँ हाँ हाँ, जग्गू से पूछने की क्या जरूरत है, मेरे पास सच और झूठ की मशीन है, अभी पता चल जाएगा कि बस आएगी या नहीं। अरे फट आया, लगता है बस की कोई गड़बड़ है। उफ, आज एक जरूरी क्लास है, नहीं पहुंच सकी तो मिस हो जाएगी।
तो फिर जल्दी करो, बैठो स्कूटर पर।
मैं स्कूटर पे नहीं बैठूंगी, मैं पैदल जाऊंगी।
अगर तुम पैदल जाओगी तो तुम्हें कॉलेज पहुंचने में देर हो जाएगी, और अगर तुम्हें कॉलेज पहुंचने में देर हो गई तो तुम्हारी जरूरी क्लास मिस हो जाएगी, और अगर तुम्हारी जरूरी क्लास मिस हो गई तो तुम फेल हो जाओगी।
हो,
चलो।
चलो।
बात यह है, मेरा स्कूटर नया है, बहुत तेज भागता है, इसलिए गिरने का डर है। मुझे जरा टाइट पकड़ लो ना। आ, और जरा नजदीक। आ,
आ, अगर तुम ऐसा करोगे तो मैं तो मैं स्कूटर से उतर जाऊंगी।
अरे नहीं नहीं, बैठो बैठो बैठो, पकड़ तो लो, नहीं तो गिर जाओगी। हाँ चलो।
हे भगवान, तुम्हारा लाख लाख शुक्र है, तुम आ गए। मैं इंतजार कर रही थी।
क्यों?
क्यों नहीं, मैं सामने से गुजरी थी, अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो सारा इल्जाम मुझ पर आ जाता।
अरे ऐसे कैसे हो सकता है? आज तो बहुत ही अच्छा शगुन रहा, बहुत प्यारा लाभ हुआ।
क्या हुआ मुझे बताओ। तुमने वादा किया था कि जो कुछ मिलेगा सब मुझे दे दोगे।
जानकी, जो कुछ मेरे पास है वो सब तुम्हारा ही तो है। जानकी, जो कुछ मेरे पास है वो सब तुम्हारा ही तो है।
ललिता, मैं पार्वती चाची के घर जा रही हूँ। आज मुझे वहाँ बहुत काम है, शायद देर से आऊंगी तो घर पर ही रहना।
हाँ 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 हाँ, मैं घर पर ही रहूंगी और रघु चाचा को बुलाऊंगी और तुम्हारी शादी की बात करूंगी।
ये तू क्या बात करेगी मेरे शादी के बारे में? हाँ, अरे भगवान ने जिसके संजोग में जो लिखा है वो होके रहेगा। बेकार के बात मत सोच, बैठ के पढ़।
अपने शरीर को चमकाने के लिए हमेशा लिरिल इस्तेमाल कीजिए। लिरिल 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 लिरिल।
क्या कामेश गिरफ्तार हो गया?
हाँ बेटा, अब तू कुछ भी करके शहर जा, किसी भी तरह जमानत पे छुड़ा के ला। बेटा मैं मानता हूँ वो गंदा है, बुरी सोबत में बैठता है, लेकिन उसकी बूढ़ी दादी है, उसका मुंह देखकर कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा ना। हाँ? जा बेटा।
आओ हवाईजहाज, मुझको रिहा करने आए हो ना? मैं जानता था, क्योंकि जब आजादी के सिपाही चंद्रशेखर, भगत सिंह, महात्मा गांधी जेल में थे तो देश में इनकलाब आ गया था। लोग उनको आजाद कराने के लिए सीने पे गोलियां खा रहे थे। गवर्नमेंट के तंबू में घबराहट पैदा हो गई। इसलिए अगर तुम इस शेर को आजाद ना करते तो देश में फिर से इनकलाब आ जाता, गोलियां चलती, लाशों का ढेर लग जाता, आग लगती, स्ट्राइक हो जाती, न जाने क्या से क्या हो जाता।
ऐसा कुछ नहीं होता।
आई
चलो, वो तो राम बाबू ने तुम्हारी जमानत दे दी, इसलिए तुम्हें छोड़ा जा रहा है।
आओ राम बाबू, छनछना छिंग।
हाँ चलो।
इंस्पेक्टर, आज के बाद पुलिस को एक बात अच्छी तरह से याद रखनी चाहिए, आओ, कि देश का यह मर्द मैदान अकेला नहीं है, इसके पीछे वकीलों की लाइन लगी हुई है इसका केस लड़ने के लिए। राम बाबू, हम दोनों एक ही गांव के हैं। आपने बहुत अच्छा किया कि आज मुझे जमानत छुड़वा लिया। अगर भगवान ने चाहा, और जरूर चाहेगा कि कल को आपको जेल हो जाए, तो मैं आपको जमानत छुड़वाने आऊंगा।
जी नहीं, आइंदा आप अगर ऐसी हरकत ना करें तो मुझ पर और गांव वालों पर बहुत बड़ा एहसान हो।
वो तो है ही, लेकिन राम बाबू, ये केस मुझ पर बनाया गया है कि मैं बाजारी औरतों के पास जाता हूँ। पुलिस से भयंकर गलती हुई है।
वो कैसे?
वो ऐसे कि मैं सिर्फ अच्छी लड़कियां खराब करता हूं, जो खराब हो चुकी हो उनको तो छूता तक नहीं। हाँ, कैसा लगा मेरा ये डायलॉग?
अपना ये डायलॉग रघु चाचा को सुनाना, वो डंडे से तुम्हारी मरम्मत करेंगे।
आओ रघुवीर,
तुम अपने खानदान के नाम पर एक बदनुमा दाग हो। तुमने सिर्फ अपने खानदान ही नहीं बल्कि पूरे गांव के मुंह पे थूक दिया है। अपनी बदनामी के कालक उसके मुंह पे पोती है।
अगर ऐसी बात है तो निकाल दो मुझे गांव से बाहर। मुझे मेरी जायदाद का हिस्सा दे दो, मैं इस गांव की कालक अपने मुंह में पोत के निकल जाता हूं।
जब तक तुम्हारी दादी जिंदा तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा।
इस बुढ़िया ने सारी जिंदगी मनो तनो असली घी खाया है, बहुत मजबूत है, इतनी आसानी से तो नहीं मरने वाली।
लुच्चा कहीं का, मेरे मरने की राह देख रहा है। याद रख, तुझे फुटी कौड़ी भी नहीं मिलेगी।
कैसे नहीं मिलेगी? एक हफ्ते के अंदर अंदर अगर जायदाद का फैसला ना हुआ, मुझे मेरा हिस्सा ना मिला, मैं इस गांव पर अत्याचार करूंगा, लोगों को सताऊंगा, सोतों को उठाऊंगा, उठाऊंगा गिराऊंगा, लोगों में हाहाकार मच जाएगी और फिर वो मेरी शिकायतें ले लेकर तुम्हारे पास आएंगे और तुम मजबूर होकर मेरा हिस्सा मुझे दे दोगी। अगर ऐसा ना हुआ मैं चैन से नहीं बैठूंगा। आओ धतूरे, चल चल गांव चलकर बदमाशियां शुरू करते हैं।
हाँ गुरु। अरे ये कौन सा नया काम है तुम्हारे लिए गुरु?
चल बे।
राम बाबू, राम बाबू, राम बाबू, राम बाबू,
<laughs> इस ड्रामे के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है?
ऐसा दोबारा कभी भूल कर मत करना। तुम्हें मालूम है मैं मैं कितनी घबरा गई थी।
अरे भाई, मैं तो सिर्फ ये देखना चाहता था कि अगर मुझे कुछ हो जाए उसका तुम पर कुछ असर होता है या नहीं।
अगर तुम्हें कुछ हो गया तो तुम क्या समझते हो, ललिता जिंदा रहेगी?
अगर मैं मर गया, अगर मैं नदी में गिर गया,
तो मैं भी मर जाऊंगी। तो मैं भी तुम्हारे साथ नदी में गिर जाऊंगी।
अगर मैंने खुदकुशी कर ली तो?
मैं भी खुदकुशी कर लूंगी।
अगर मैं तुम्हें कस के पकड़ के पप्पी ले लूं तो?
तो मैं भी पप्पी लूंगी।
तो फिर देर किस बात की है, जल्दी करो ना।
छोड़ो मुझे, बहुत बदतमीज हो तुम। जाओ, आज से मैं तुम्हारे करीब आऊंगी नहीं, पचास फुट दूर खड़े होकर ही बात करूंगी।
आहा, ओके ओके, एक शर्त पे जाने देता हूँ।
आज जाने दो मुझे, प्लीज जाने दो।
पहले ये बताओ कल कब मिलोगी?
अब कल वल कुछ नहीं, मिलना जुलना बंद। मेरी परीक्षा आ रही है, मुझे तैयारी करनी है, वरना मेरी दीदी मुझे जान से मार डालेगी।
अरे तुम अपनी दीदी की फिक्र मत करो। देखो मैं तुम्हारी दीदी को ऐसे पढ़ाता हूँ कि वो खुद तुम्हें मेरे पास भेज देगी।
<laughs> जाओ जाओ, ज्यादा बड़ाइयां मत मारा करो, मेरी दीदी के सामने ये सब कुछ नहीं चलेगा।
कल तुम खुद मान जाओगी कि ये राम बाबू का दिमाग है, वकील का दिमाग है।
आ हा हा हा, देखेंगे। <laughs>
हे भगवान, ये, ये तुम क्या कह रहे हो?
हाँ जानकी, ललिता का एक टीचर मेरे साथ कॉलेज में पढ़ता था, उसने मुझे बताया। वैसे तो बाकी सब विषयों में अच्छी है, लेकिन बॉटनी में बहुत कच्ची है।
तो क्या
बॉटनी
बांटने में अच्छे नंबर नहीं मिले तो वो फेल हो जाएगी?
बॉटनी? अरे तुम तुम बॉटनी के बारे में नहीं जानती? बॉटनी बॉटनी है। अगर वो बॉटनी में फेल हो गई तो उसे बच्चों की क्लास है, यानी पहली क्लास से फिर से पढ़ाई शुरू करनी पड़ेगी। कितने साल बर्बाद हो जाएंगे और पैसों का नुकसान होगा वो अलग। इसलिए मेरे दोस्त ने मुझे राय दी क्यों ना मैं उसे बॉटनी पढ़ाऊं।
तुमको
बॉटनी
बांटने आती है?
<laughs> मैं तो बॉटनी का चैंपियन था। जब मैं कॉलेज में आता था ना तो मुझे देखकर लोग कहते थे, वो देखो बॉटनी का राजा आ रहा है, वो देखो बॉटनी का राजा आ रहा है।
तो फिर कल से उसे पढ़ाना शुरू करो, तुम्हें बहुत बहुत मेहरबानी होगी।
मेहरबानी की क्या बात है, लेकिन मैं मजबूर हूँ, मेरे पास तो सर खुजाने की फुर्सत नहीं।
नहीं नहीं, ऐसा मत कहो, जब भी थोड़ा सा वक्त मिले उसे पढ़ाओ।
ठीक है, जब तुम इतनी सिफारिश कर रही हो तो कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा, लेकिन पहले उससे पूछ लो कि उसे मुझसे पढ़ना मंजूर है कि नहीं है, क्योंकि वो अपनी नाक पर मक्खी भी नहीं बैठने देती। मक्खी।
उससे पूछने की क्या जरूरत है? नाक पर मक्खी नहीं बिठाएगी तो मैं उसकी नाक भी कुचल डालूंगी।
दीदी दीदी प्लीज प्लीज दीदी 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 तुम समझते क्यों नहीं?
नहीं, मैं कुछ नहीं सुनने वाली।
वो मुझे कैसे पढ़ा सकते हैं? उनके सब्जेक्ट और मेरे सब्जेक्ट एकदम अलग है। हाँ
ज्यादा चालाक बनने की कोशिश मत करो, मुझे सब मालूम है। उन्होंने कॉलेज में पांच साल पढ़ाई की और तू अभी तीसरे साल में है। तू क्या समझती है मैं कॉलेज में नहीं गई तो मुझे कॉलेज के बारे में कुछ नहीं मालूम? चलो।
दीदी, वो आर्ट्स पढ़ते थे और मैं साइंस पढ़ती हूँ, उनको बॉटनी का एक शब्द भी नहीं मालूम। हाँ
हाँ हाँ हाँ, ये एक शब्द भी नहीं मालूम। अरे कॉलेज में लोग उन्हें बॉटनी का राजा कहते थे, बॉटनी का राजा, और तू कहती है उन्हें कुछ नहीं आता।
हाँ, अरे दीदी दीदी सुनो तो।
अरे चल ना, अरे आना,
बैठ जा, ध्यान लगाकर सुनती जा। राम बाबू क्या कहते हैं, क्या सिखाते हैं, उनसे सीखने की कोशिश कर।
जानकी, मेरी इससे ज्यादा जान पहचान तो है नहीं। मैं इसे गंभीरता से और दिल लगाकर पढ़ाने की कोशिश करूं, कहीं ये मुझे गलत ना समझ बैठे।
गलत क्यों समझेगी? अगर ये ध्यान न दे तो सीधा एक छांटा रसीद करना, बिल्कुल झिझकना मत। हाँ।
<laughs> अरे मानते हो कि नहीं मानते? ले आई ना तुम्हारी बहन तुम्हें यहाँ, और साथ में पूरी आजादी दे दी कि पढ़ाते वक्त मैं तुम्हारे साथ कोई भी हरकत कर सकता हूँ। मानते हो मेरी रफ्तार को?
यही रफ्तार बॉटनी सिखाने में दिखाना तो मानूंगी।
अरे बॉटनी क्या है? हाँ, बॉटनी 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 है। वो क्या है कि बैंगन होता है ना, बैंगन का जो पाँव होता है, पाँव का जो पिछला अंगूठा होता है, उसका जो नाखून होता है ना, उसको बॉटनी कहते हैं।
हाँ,
गुलगुले।
हाँ गुरु।
हमने रघुवीर चाचा को जायदाद का फैसला करने के लिए एक हफ्ते की मोहलत दी थी जो पूरी हो गई। जब तक पाप की उंगली को टेढ़ी करके शराफत के डब्बे में ना डाला जाए तो घी बाहर निकलता ही नहीं।
ना।
अब हम अपनी कार्रवाई जलजले की तरह शुरू करते हैं और सारे गांव को बर्बादी के सैलाब में डुबो देते हैं।
वो कैसे?
जैसे पुरानों में राक्षस किया करते थे।
वो क्या किया करते थे?
राह चलते हुए ब्राह्मणों का जीना हराम कर देते थे, पाप की देवी को शरीफ इंसानों के खून से नहलाया करते थे, जवान और कुंवारी लड़कियों की इज्जत लूट लिया करते थे।
क्या मतलब?
मतलब बलात्कार, रेप। आओ, गांव की कोई कुंवारी लड़की ना बचना पाए। आओ, वो देखो, जिंग जिंग चमेली आ रही है। अब मैं इसकी जवानी कैसे लूटता हूँ। ठहरो मेरी झिंग झिंग चमेली, मैं तुम्हारे साथ बलात्कार करूंगा।
बलात्कार? ये कौन सी कार होती बाबूजी?
कार नहीं, मैं तुम्हें अपनी बाहों में मजबूती के साथ पकड़ूंगा, तुम्हें प्यार करूंगा, तुम्हारी जवानी को लूट लूंगा, तुम्हारे नरम नरम होठों को चूस लूंगा, तुम्हारी आंखों में डूब जाऊंगा।
सच?
आओ।
मेरे ऐसे भाग्य कहाँ?
तुम तो ऐसे खुश हो रही हो जैसे मैं तुम्हें सम्मान दे रहा हूँ। अरे बेवकूफ लड़की, मैं तुमको बर्बाद कर दूंगा, तुम्हारी इज्जत को लूट लूंगा।
हाय, तो लूटो ना। मैं तो मुद्दत से इस दिन का इंतजार कर रही थी। मेरी आंखें तो कब से तुम पे लगी हुई थी। चल उधर चलते हैं, वहाँ कोई नहीं आएगा।
लगता है लड़की को समझी नहीं है।
अरे मैं सब समझ गई हूँ और अब तुझे भी समझाऊंगी। अरे मेरे राजा, आजा, आज तो मैं तुझे छोड़ूंगी नहीं। ऐसी पछाड़ मारूंगी कि जिंदगी भर याद करेगा। अरे रुक जा, अरे रुक जा, कहाँ भाग रहा है? आज तो मैं तुझे छोड़ूंगी नहीं।
अरे छोड़, आज मैं तुम्हें किसका मुंह देखा? अरे छोड़ दे, अरे जमूरे, गधे के बच्चे, अरे हट, अरे हट, अरे खोती, अरे खोती, अरे छोड़, अरे छोड़, अरे क्या कर रही है?
अरे ठहर जा, अरे रुक जा, आज तो मैं तुझे छोड़ूंगी नहीं। आजा मेरे राजा, अरे आजा ना।
अरे हट, जमूरे, जमूरे, जल्दी जल्दी जमूरे, जल्दी।
अरे बहुत दिखा रहा है।
तेरी तेरी
रुक जा।
चाची ये लो, उसे कुछ नहीं होगा, दो दिन में ठीक हो जाएगा।
सारा गांव जानता है बेटी, पूजा के बाद जो कुमकुम देती हो वो बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। अरे ललिता बहुत ही पढ़ाई कर रही है, परीक्षा की तैयारी कर रही है क्या?
हाँ चाची, दिन रात मेहनत कर रही है। ये उसका आखिरी साल है ना, इस साल भी परीक्षा में पास होगी तो।
अरे हाँ, परीक्षा से याद आया, चाची तुम जाओ, मुझे बहुत काम है। ललिता, परीक्षा की फीस पंद्रह तारीख से पहले भरनी है ना?
हम्म, हाँ,
कितनी?
तीन सौ रुपए।
तीन सौ रुपए।
हे परम पूज्य सूर्य देवता, कष्ट का निवारण कर, मुझे मुक्ति दे, मुक्ति दे प्रभु, मुक्ति दे।
आओ जम्मू रे।
हाँ गुरु।
तारा दिला प्रभु।
वो देखो पुजारियों का सरपंच पूजा कर रहा है, तो मैं इसके कूल्हे पे जाके लात मारूंगा।
तो अरे ऐसा अनर्थ मत करना गुरु, महापुरुष की पूजा भंग करना महापाप है।
अबे चुप, अगर मैं ये पाप नहीं करूंगा तो रघुवीर चाचा तंग नहीं होंगे और मुझे मेरी जायदाद का हिस्सा नहीं मिलेगा।
तो गुरु देरी मत करो, जल्दी करो, जल्दी करो।
हे अष्ट देवता, मुझे क्षमा करो, निर्वाण दो, मुक्ति दो, मुक्ति दान करो, ओ मुक्ति दान।
और ढिंका टिका, और ढिंका टिका हूँ, ढिंका टिका वो भी हूँ।
तेरा सर्वनाश हो, तू नरक में जाएगा, अरे मैंने तेरा क्या बिगाड़ा था जो तूने मेरे कूल्हे पे लात मारी?
हो जाने दो, वही तो जाना है। तुम्हारे कूल्हे पे लात मारना मेरा कर्तव्य है, हर रोज मारूंगा।
मैं रघुवीर चाचा से इसकी उल्हाना करूंगा।
वही तो मैं चाहता हूँ करो। क्या लात मारी, और ढिंका टिका, क्या लात मारी, और ढिंका टिका।
अरे अरे जा, अरे जा पखानी, तेरे कीड़े पड़ेंगे।
कटोरे, मैंने गांव के पुजारियों के सरपंच के कूल्हे पे कैसी लात मारी।
हाँ उस्ताद। क्या बात है उस्ताद, ऐसे उड़ के गया जैसे हवाई जहाज जाता है।
अब वो मेरे जुल्म की कहानी रघुवीर चाचा को सुना रहा होगा। गांव के सारे पुजारियों में हाहाकार मच गई होगी और रघुवीर चाचा मेरी जायदाद का हिस्सा देने मुझे आ रहे होंगे।
ओ हो हो
आओ, वो देखो गांव के सारे पुजारी आ रहे हैं। ऐ, लगता है संस्कृत में मुझे कुछ गालियां दे रहे हैं। दो, आओ आओ।
ओहो, ओहो, प्रभु आप मनुष्य नहीं हैं, भगवान हैं।
ऐ, ऐ, ऐ,
इस धरती पर भगवान का दूसरा रूप है।
आओ।
चौदह साल से मैं इस कमर के दर्द के मारे दिन रात तड़पता था। बड़े बड़े हकीम, वैद्य, डॉक्टर हार गए, मगर आपकी एक परम पूज्य लात ने मेरा बेड़ा पार लगा दिया। मैं धनुष की तरह टेढ़ा था, बाण की तरह सीधा हो गया। <laughs> प्रभु, ये दूध की श्रद्धांजलि आपके चरणों में अर्पित है, स्वीकार करो गुरु, स्वीकार करो, स्वीकार करो महाराज।
नहीं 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 नहीं, आओ पुजारी, मैंने तेरे कूल्हे पे लात मारी, तू मेरे को गालियां देने के बजाय मेरी बड़ाई कर रहा है।
धन्य।
इसका मतलब तूने रघुवीर चाचा से मेरी कोई शिकायत नहीं की?
हर हर महादेव, मैं आपके विरुद्ध उल्हाना करूं, मेरे मुंह में कीड़े पड़े। आप गुरुदेव हैं, आप महान हैं, बाबा गोरखनाथ हैं।
नहीं।
इधर देखिए, इस लंबू शास्त्री को देखिए, ये भी मेरी तरह रोग से पीड़ित है। अपनी इस परम पूज्य लात से इसका भी कल्याण करो, इसका उद्धार करो।
आओ। नहीं।
अरे गुरुदेव मारो, गुरुदेव, गुरुदेव, गुरुदेव मारो, परम पूज्य लात मारो।
अरे अरे भाग मोरे भाग, होता था सीधा सब उल्टा हो गया। भाग भाग, अरे भाग भाग।
गुरुदेव, गुरुदेव मारो, मैं मारता हूँ, चिंता नहीं। जय गुरुदेव।
जानकी, वकालत पास करने के बाद आज पहली बार तनख्वाह मिली है, इसलिए दो साड़ियां लाया हूं, एक माँ के लिए, एक तुम्हारे लिए। लो।
मेरे लिए क्यों?
अरे भाई पहनने के लिए और काहे के लिए? तुम ये साड़ी पहनकर बहुत खूबसूरत लगोगी। अरे ना, बल्कि यूं कहना चाहिए तुम पहनोगी तो साड़ी खूबसूरत लगेगी, इसलिए कल जब आना तो इसे पहन कर आना। मैं चलता हूँ।
ला ला ला। उफ। अरे वाह, कितनी अच्छी साड़ी। ओ, परसों मेरा जन्मदिन है ना, दीदी जरूर मेरे लिए लाई होगी। Thank you दीदी, thank you very much.
परसों मेरे बहन का जन्मदिन है, उसको तोहफे देने के लिए साड़ी खरीदनी है। मेरे पास पैसा नहीं है, अगर हो सके तो एक सौ रुपया कर्ज दे दीजिए।
इतनी मिन्नत करने की क्या जरूरत है जानकी, दुनिया इधर की उधर हो जाए मगर तुम उसे जन्मदिन पर साड़ी का Tohfa देना नहीं भूलती। ये लो जानकी।
ला ला ला।
दीदी, दीदी, क्या क्या साड़ी लाई हो तुम? मैं तो मैं तो देखते ही पागल हो गई। लगता है वक्त के साथ साथ हम दोनों की पसंद भी एक जैसी होती जा रही है। साड़ी देखते ही मुझे अपनी सालगिरह याद आ गई। कितने की है?
ये ये मेरे प्यार की निशानी है और प्यार की निशानी की कीमत नहीं पूछा करते।
करेक्ट, ये साड़ी मेरी दीदी के प्यार की तरह अनमोल है। मेरी अच्छी प्यारी दीदी।
रघुवीर जी, मैं रात को खटिया पर सो रहा था, इस कामेश ने टांग पकड़कर मुझे खटिया से गिरा दिया।
वो मवाली मैं ही हूँ।
चाचा जी, इसने मेरे दोनों बच्चों को दरिया के बहाव में ढकेल दिया।
वो बहादुर भी मैं ही हूँ।
इसने मेरे घर का सारा दूध पी लिया और दही खा लिया।
वो कृष्ण भगवान का अवतार भी मैं ही हूँ।
ये सुबह शाम लड़कियों के साथ छेड़खानी करता है।
यहाँ की सब लड़कियां गोपियां हैं और मैं उनका कन्हैया हूँ।
कुछ कीजिए रघुवीर जी, वरना सारे गांव का सत्यानाश हो जाएगा।
आओ!
अबे ओ शैतान को शर्माने वाले खबीस, ये सारी हरकतें तूने कहां से सीखी हैं?
ये तो सब छोटे छोटे नमूने थे। अगर अब भी तुमने मुझे मेरा हिस्सा नहीं दिया तो मैं इस गांव की वो हालत करूंगा, वो हालत करूंगा कि दुनिया के नक्शे से इसका नाम और निशान मिट जाएगा। शैतान और चुड़ैल भी इधर से गुजरते हुए घबराएंगे। दादी, जल्दी से जायदाद का बंटवारा कर दे और मेरा हिस्सा मुझे दे दे।
अरे चुप रह रघुवीर, इसका दादा इतना इज्जत वाला था कि गांव के लोग उनकी पूजा करते थे, और ये नालायक ऐसा है कि उनकी सारी इज्जत धूल में मिला के रख दी। ऐसा करो, जायदाद बेच दो, इसका हिस्सा दे दो, मैं कैसे भी गुजारा कर लूंगी।
ए कामेश, कुछ दिनों के लिए अपनी जलील हरकतें बंद करो और मुझे एक हफ्ते का वक्त दो सोचने के लिए।
उसके बाद मकान वकान, जमीन वमीन, जायदाद वायदाद का बंटवारा कर दूंगा मैं।
आओ ठीक है, मकान मुझे दे दो, वकाने से दे दो, जमीन मुझे दे दो, वमीने से दे दो, जायदाद मुझे दे दो, वैदाते से दे दो। कैसा लगा मेरा ये डायलॉग?
तुम्हारा मतलब है तुम्हारी नजरों में मकान वकान, जमीन वमीन, जायदाद वायदाद सब बराबर हैं?
हाँ।
तो ठीक है, जायदाद में से वायदाद, मकान में से वकान, जमीन में से वमीन मैं तुम्हें देता हूं और बाकी जो बचता है वो मैं इन्हें देता हूं।
आओ।
कैसा लगा मेरा ये डायलॉग?
चाचा जी मैं
इसीलिए मुझे गांव का हर छोटा बड़ा जवान बूढ़ा रघुबीर चाचा कहता है, समझे भतीजे?
आओ आओ।
मुझे तो ये सब कुछ एक सपने जैसा लग रहा है।
और इस सपने को हमारी शादी हकीकत में बदल सकती है। सुनो, मैं दूसरे वकीलों के साथ कुछ दिनों के लिए टूर पे जा रहा हूं। मेरे वापस आने से पहले तुम अपनी बहन को हमारी प्रेम कहानी सुना देना, ताकि वो फौरन मेरी मां से मिलकर शादी की बात पक्की कर दे। और जब मैं लौटूंगा शादी की तैयारियां शुरू हो चुकी होंगी।
और दरवाजे पर शहनाइयां बज रही होंगी और मैं दुल्हन के लिबास में तुम्हारा इंतजार कर रही होंगी।
हाँ ललिता, अब तो बस एक ही तमन्ना है कि जब मैं वापस आऊं तो तुम्हें दुल्हन के रूप में देखूं।
वाह, कितनी मधुर और मीठी आवाज है इसकी। ये सब उसकी लीला है। गरीबी के दलदल में भी वह ऐसे सुंदर और पाक दामन कमल खिलाता है।
भाई, अब मैं ये चाहती हूँ कि सुबह शाम ये आवाज, इसके गाए हुए भजन इसी घर में सुनाई दे। मैं इसे सदा अपने पास रख लूं। यही बात करने के लिए मैंने आपको तकलीफ देकर यहाँ बुलवाया है।
आपका मतलब है कि?
मैं जानकी को अपनी बहू बनाना चाहती हूँ। इस बारे में आपका क्या ख्याल है?
ख्याल? मुझे तो मुझे तो खुशी के मारे शब्द नहीं मिल रहे हैं। अगर जानकी इस घर में आ जाएगी तो मुझे ऐसा लगेगा कि इस घर में एक देवी की स्थापना हो गई। लेकिन भाभी एक बार राम से पूछ लीजिए।
अरे उसे क्या पूछना, उसे इतराज हो ही नहीं सकता। मुझे मालूम है वो भी उसे बहुत पसंद करता है।
तो फिर देर किस बात की, फौरन फौरन शादी की तारीख निकालिए। बाकी सब जिम्मेदारियां मैं संभालूंगा, सब काम मैं संभालूंगा।
<laughs> जानकी, मैं एक खुशखबरी सुनाती हूँ। हम राम की शादी तय कर रहे हैं। कितनी दूर दूर से उसके रिश्ते आए हैं और क्या क्या दहेज देने को तैयार हैं लोग। जमीन, जायदाद, जेवर, दौलत। लेकिन मैं उन सब चीजों की लालची नहीं हूँ। मुझे ऐसी बहू चाहिए जो मेरे बेटे का ख्याल रखे, जो हमारे खानदान की इज्जत को सदा सलामत रखे। और इस गांव में वैसी लड़की सिर्फ एक ही है और वो हो तुम जानकी।
अगर तुम हाँ कह दो तो मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा कर्तव्य पूरा हो जाएगा। कहीं इनकार मत कर देना जानकी।
माँ जी, क्या मैं गरीब वाकई इतनी खुशकिस्मत हूँ?
ये तुम्हारी खुशकिस्मती नहीं, बल्कि खुशकिस्मत तो हम हैं कि हमें ऐसी बहू मिल रही है जो अच्छे गुणों का दहेज लेकर हमारे घर आ रही है।
दीदी वो दीदी आ, तुम कुछ कहना चाह रही थी?
आ, आ, वो मुझे नींद नहीं आ रही है।
<laughs> आ, कमाल है, आ, नींद तो मुझे भी नहीं आ रही। आ,
मुझे <laughs> ये तो बड़ी अच्छी बात है।
दीदी मुझे
कहते हैं दो इंसान एक साथ कुछ कहने की कोशिश करें तो घर में कोई नया आदमी आता है।
आ, दीदी तुम कुछ कहना चाहती थी ना, बोलो।
हाँ, तुम भी कुछ कहना चाहती हो ना, तुम बोलो।
नहीं, पहले तुम बोलो।
तुम बोलो।
तुम मैं नहीं बोलूंगी, पहले तुम ही बोलो ना।
पहले तुम। हे राम, तुम छोटी हो, मेरी लाडली हो, पहले मौका तुमको मिलना चाहिए।
हे कृष्णा, ये कौन सी किताब में लिखा है? पहले बड़े फिर छोटे। तुम बोलो।
तुम बोलो ना, क्या बात है?
दीदी, ऐसे तू तू मैं मैं में सारी रात गुजर जाएगी। एक काम करते हैं, रुपया उछालते हैं। अगर चित आया तो तुम बोलोगी, पट आया तो मैं बोलूंगी। मंजूर?
<laughs> मंजूर।
ओके। दीदी ये रहा रुपया, उछालू? एक दो तीन। अब क्या हुआ?
देख, अगर मुझे पहले बोलना पड़ा तो मैं तुझसे आंखें मिलाकर नहीं बोल पाऊंगी, इसीलिए तुझे आंखें बंद करनी पड़ेगी।
और और अगर मुझे बोलना पड़ा तो तुम्हें भी आंखें बंद करनी पड़ेगी, नहीं तो नहीं तो मुझसे भी नहीं बोला जाएगा।
<laughs>
अरे ये रुपया कहाँ गया?
कहीं फंस तो नहीं गया?
पता नहीं कहाँ चला गया। देखो एक काम करते हैं, तुम बड़ी हो, तुमको ही पहले बोलना पड़ेगा।
नहीं, ऐसे कैसे?
ऐसे वैसे नहीं, चलो बोलो ना दीदी। लो मैंने आंखें बंद भी कर ली, बोलो ना।
ललिता,
हम्म,
मैं मैं
जल्दी बोलो ना दीदी।
मैं शादी कर रही हूँ।
अरे वाह, सच? Very good. कौन है वो खुशकिस्मत?
और कोई नहीं, वो है राम बाबू। हाँ ललिता, पार्वती चाची ने कल मुझे इस रिश्ते के बारे में पूछा। मैं कैसे इनकार कर सकती थी? मैंने मैंने हाँ कर दी। दरअसल ललिता, तुम्हें नहीं मालूम, मैं खुद उन्हें बेहद चाहती हूँ। दिल ही दिल में उनसे प्यार करती हूँ, उनकी पूजा करती हूँ, और उनके रवैया से लगता है वो भी मुझे बहुत चाहते हैं। सच पूछो तो उनको देखने के बाद ही मेरे दिल में शादी की इच्छा पैदा हुई है। अक्सर मैं ये सोचा करती थी, अगर जीते जी मैं उनकी ना बन सकी तो मैं किसी की ना बन सकूंगी, अपनी जान दे दूंगी। बस अब उनके आते ही पार्वती चाची हमारी शादी की तारीख पक्की कर देगी। ले, मैंने अपने दिल की बात सुना दी। अब तू बोल, तू क्या कहना चाहती थी?
आ, हमने हमने ये शर्त रखी थी ना दीदी, एक अपनी दिल की बात सुनाएगा तो दूसरे को अपनी आंखें बंद करनी पड़ेगी। बोलो, तुमने अपनी आंखें बंद कर ली?
हाँ, बंद कर ली। अब बोलो।
दीदी, तुम्हारी खुशखबरी सुनने के बाद मुझे मुझे समझ में नहीं आ रहा कि कि क्या कहूं। खुशी के मारे आ, आवाज आ, आवाज नहीं निकल रही। तुम बहुत भाग्यवान हो दीदी, भगवान ने तुम्हारी सुन ली, जिसे तुम मन में पूछती रही वो वो तुम्हें मिल गया। वरना इस संसार में तमन्नाएं मन में जन्म लेती हैं और मन में ही मर जाती हैं। तुम किस्मत वाली हो दीदी, तुम्हें अपनी पसंद का पति मिल रहा है जो अच्छा इंसान है और अच्छे दिल का मालिक है। तुम्हारी शादी हो जाए, तुम्हारा घर बस जाए और तुम और तुम सारी जिंदगी सुखी रहो, यही मेरी इच्छा है।
मेरी तारीफ तो बंद कर, पहले ये बता तुम मुझसे क्या कहना चाहती थी?
ओ मैं हाँ मैं मैं ये कह रही थी दीदी कि प्रिंसिपल साहब ने मुझसे वादा किया है कि वो मुझे रिजल्ट के बाद कॉलेज में लेक्चरर की नौकरी देंगे।
सच? ललिता, तू तो कॉलेज में पढ़ाएगी? आज मैं कितनी खुश हूँ कि भगवान ने मुझे इस लायक तो बनाया कि मैं अपनी बहन को पढ़ा लिखा कर समाज के एक ऊंचे मुकाम पर बिठा तो सकी। ललिता, अगर मैं जीते जी उनकी ना बन सकी तो मैं किसी की ना बन सकूंगी, अपनी जान दे दूंगी।
नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा नहीं हो सकता। मैं क्या करूं, मैं क्या करूं, क्या करूं मैं?
ललिता, ये देख, तूने रात जो रुपया उछाला था वो यहाँ पड़ा है भगवान की तस्वीर के सामने, और वो भी पट पड़ा हुआ है। पहले बोलने की तेरी बारी थी, जबरदस्ती तूने मुझे पहले बोलने पर मजबूर किया।
मजबूर करने वाली मैं कौन हूं दीदी? खुशी और मजबूरी तो मुकद्दर की बात होती है। भगवान ने तुम्हें पहले बोलने का मौका दिया क्योंकि वो तुम्हारे साथ हैं, तुम्हें खुश देखना चाहते हैं। अच्छा दीदी, मैं कॉलेज जाती हूँ, सर्टिफिकेट लाना है।
धीरे से जाना खटिया न में होए भंवरा। आओ ललिता, तुम यहाँ? अ, मैं जाग रहा हूँ या कोई सपना देख रहा हूँ?
ये सपना नहीं, हकीकत है।
आओ, तुम गांव से चलकर इस शहर में मेरे घर में मेरे पास आई हो, किस लिए?
मैं मैं तुमसे कुछ पूछने आई हूँ।
मुझसे पूछो पूछो पूछो।
क्या तुम मुझसे शादी करोगे?
आई शादी?
हाँ, करोगे मुझसे शादी?
ललिता, हो सकता है मैं देखने में बेवकूफ लगता हूं, पर इतना भी बेवकूफ नहीं कि जो तुम कहती जाओ वो मैं मानता जाऊं। मैं बहुत हरामी और सुअर आदमी हूं, मुझसे खेलने की कोशिश मत करना।
तकदीर मुझसे खेल रही है कामेश। जो तकदीर के हाथों खिलौना बन जाए वो किसी से क्या खेलेगा। तुम सिर्फ इतना बता दो कि तुम मुझसे शादी करोगे या।
आओ, आगे एक शब्द नहीं बोलना। मैं तुमसे शादी करने के लिए तैयार हूं ललिता। तुम बोलो तो मैं पुल से कूद के दरिया में जान दे दूं, तुम बोलो तो मैं छत से कूद के नीचे जान दे दूं, तुम बोलो तो मैं सोडे की बोतल के अंदर घुस के जान दे दूं। मैं तुमसे शादी करने के लिए तैयार हूं ललिता।
मगर एक शर्त है।
मुझे तुम्हारी हर शर्त मंजूर है।
पहले सुन लो कामेश, मैं तुमसे तुम्हारे गुजरे हुए कल के बारे में कुछ नहीं पूछूंगी और ना ही तुम मुझसे मेरे गुजरे हुए कल के बारे में कुछ पूछोगे।
आओ, मुझे सिर्फ फूल की खुशबू से मतलब है। फूल लगाया किसने, उससे पानी किसने दिया, उसका मालिक कौन है, उससे मुझे कोई मतलब नहीं। ललिता, मुझे सिर्फ तुम्हारे आने वाले कल की परवाह है, जो गुजर गया उसकी नहीं।
ललिता, ये ये सब क्या है?
हम दोनों ने शादी कर ली।
नहीं, ये नहीं हो सकता। ये झूठ है, ये झूठ है ना ललिता?
नहीं, ये सच है दीदी। आज से हम पति पत्नी हैं।
खबरदार जो दोबारा ये शब्द तुम्हारे जबान पर आए तो। ये तुम्हारा पति नहीं हो सकता, ये तुम्हें मंगलसूत्र नहीं पहना सकता। ये झूठ है, गलत है, मैं मानने को तैयार नहीं हूँ।
मत मानो जानकी, तुम्हारे मानने ना मानने से हमारा ये रिश्ता नहीं टूट सकता। हम दोनों ने यह शादी भगवान के सामने की है।
चुप रहो। अगर तुम ये कहोगे कि भगवान गवाह है तो मैं ये कहूंगी वो भगवान ही नहीं है।
ललिता, उतार दो इस मंगलसूत्र को और मुंह पर मारे इसके, नहीं तो मैं इसे नोच कर फेंक दूंगी।
नहीं दीदी, अब ये नहीं हो सकता। औरत जिंदगी में मंगलसूत्र एक ही बार पहनती है जब वो सुहागन बनती है, और एक ही बार उतारती है जब उसका पति मर जाता है और वो विधवा हो जाती है। इस मंगलसूत्र को उतारने का किसी को हक नहीं।
ललिता,
ए, क्यों चिल्ला रही है इस पर? तुझे क्या अधिकार है इसको डांटने का? ये मेरी पत्नी है।
पत्नी, और वो भी तुम्हारी। इस दुनिया में कितनी भी गिरी हुई लड़की हो, वो भी तुम्हारे साथ शादी नहीं करेगी। मेरे जीते जैसे नहीं हो सकता। मेरी ललिता को तुमने डराया होगा, धमकाया होगा, मजबूर किया होगा कि वो तुमसे शादी कर ले। बोलो बोलो, क्या बात थी, बोलो।
दीदी, तुम मेरे सामने मेरे पति का अपमान नहीं कर सकती। जो कुछ हुआ वो सब मेरी मर्जी से हुआ। इन्होंने मुझे मंगलसूत्र पहनाया, इन्हें मैंने इन्हें मैंने पति स्वीकार कर लिया।
लेकिन किस मजबूरी में आकर तुमने इसे स्वीकार किया? तुम्हें शादी करनी थी तो तुम मुझसे कहती, या या तुम्हें शक था कि मैं तुम्हारी शादी के लिए राजी नहीं होंगी, या या इससे बेहतर लड़का ढूंढकर मैं नहीं ला सकती थी। मैं मैं मर गई थी क्या? ललिता, ललिता, तुमने क्यों ऐसा किया? मुझे बताओ ललिता, मुझे जवाब चाहिए, मुझे जवाब चाहिए।
तुम रो इसलिए रही हो कि तुमसे मेरी खुशी बर्दाश्त नहीं हुई। तुम जल रही हो कि, कि तुमसे पहले मेरी शादी हो गई ना। बड़ी देर से बर्दाश्त कर रही हूं। तुम मुझे एक बच्ची की तरह डांट रही हो। अब मैं बच्ची नहीं, बड़ी हो गई हूं। पढ़ लिखकर मुझे ये समझ आ गई है कि मुझे कौन सा कदम उठाना चाहिए और और किससे शादी करनी चाहिए। देखो, तुमने मुझे पाल पोस कर बड़ा किया, इसके लिए मैं तुम्हारा एहसान हमेशा मानती रहूंगी। तुमने मुझे पढ़ाया, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मेरी जिंदगी की हर जरूरत पूरी की, इसके लिए मैं तुम्हारी मैं तुम्हारी कदर करती हूँ।
मगर शादी कोई पालना पोसना पढ़ाई लिखाई नहीं, ये ये हर एक इंसान का अपना जाती मामला होता है और उसका फैसला करने का हक भी सिर्फ उसी को होता है और किसी को नहीं। और मेरे जाती मामले के बारे में पूछने वाली तुम तुम कौन होती हो?
क्या क्या कहा तुम? तुम मुझसे कहती हो कि मैं कौन हूँ? ललिता, तुझे मालूम नहीं मैं कौन हूँ? ललिता, मैं वो हूँ जिसने तुझे सारी जिंदगी माँ बाप की कमी कभी महसूस नहीं होने दी। जिंदगी के हर दिन को जलाया तेरे भविष्य में रोशनी भरने के लिए। जिंदगी का हर सपना, हर अरमान, हर आरज़ू तुझे बना रखा था। और और मुझे पूछती है कि मैं कौन हूँ? ठीक है, आज से मैं भी नहीं जानती हूँ कि तुम कौन हो। चले जाओ यहाँ से, निकल जाओ यहाँ से। तुम्हारी शक्ल ललिता से मिलती है, आत्मा किसी और के लाए हो। वो ललिता जिससे मैं प्यार करती थी, जो मेरी बहन थी, तुम वो नहीं हो। वो ललिता मर गई। चले जाओ, निकल जाओ यहाँ से। मुझे अपनी उस ललिता की मौत पर आंसू बहाने हैं। निकल जाओ।
नहीं, मैं तुमसे कोई सवाल नहीं करूंगा, कोई बात नहीं पूछूंगा, क्योंकि जब तुम जानकी को नहीं पहचानती तो मुझे क्या पहचानोगी? मैं तो फिर भी गैर इंसान हूं। लेकिन एक बात साफ सुन लो ललिता, तुम्हारी जगह अगर मेरी बेटी होती तो मैं अब तक उसे जान से मार चुका होता और अपने आप को भी खत्म कर चुका होता। कामेश, सारी बर्बादी का जिम्मेदार मैं हूं। मुझे बहुत पहले तुम्हारी जायदाद का हिस्सा देकर तुम्हें इस गांव से अलग कर देना चाहिए था, ताकि इस बच्ची की जिंदगी बच गई होती, लेकिन बहुत देर हो गई।
जी तो अब भी चाहता है कि मैं तुम्हारा खून करके तुम्हारे टुकड़े टुकड़े करके सारे गांव में बहा दूं, ताकि गांव वाले जो मुझे रघुवीर चाचा कहते हैं उन्हें पता चले कि रघुवीर के दिल में गांव वालों के लिए कितना जज्बा है, कितना प्यार है। लेकिन ऐसा कर नहीं सकता, मजबूर हूं, क्योंकि देवी समान इस बच्ची की बहन को मैं विधवा नहीं करना चाहता। इसलिए इससे पहले कि मेरे हाथ तुम्हारे खून से नापाक हों, चला जाओ यहां से। तुम्हारी जायदाद का हिस्सा तुम्हें मिल जाएगा। कल सुबह ही गांव छोड़कर चले जाना और कभी लौटकर मत आना। चले जाओ यहां से, चले जाओ यहां से। और सुनो, कभी कभी इत्तेफाक से अगर तुम्हारा इस गांव से गुजर हो तो बस से कदम उतारने से पहले यह मालूम करना कि रघुवीर जिंदा है या मर गया। और अगर रघुवीर के मरने की तुम्हें खबर मिले तब इस गांव की धरती पर कदम रखना, वरना नहीं।
ललिता, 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 दरवाजा खोलो, मैं हूं राम।
किससे मिलना है आपको?
मैं अपनी ललिता से मिलने आया हूं, जिससे मैंने प्यार किया।
तो आप गलत दरवाजे पर आए हैं। यहाँ वो ललिता रहती है जो कामेश की पत्नी है।
यह नामुमकिन है, वो ललिता कामेश की पत्नी कैसे बन गई?
क्यों नहीं बन सकती? जरूर बन सकती है। भगवान को साक्षी मानते हुए हम दोनों ने शादी कर ली है।
मुझे विश्वास नहीं आता और मरते दम तक नहीं आएगा। मुझे सिर्फ इतना बताओ ललिता, क्या उसने तुम्हें डराया, तुम्हें मजबूर किया, या मेरी गैर मौजूदगी में उसने तुम्हारे अकेलेपन का नाजायज फायदा उठाया, जिसके कारण तुम्हें मजबूर होकर उसे शादी करनी पड़ी? बताओ ललिता, क्या उसने तुम्हारे साथ ऐसा किया? बताओ ललिता, प्लीज मुझे बताओ।
सुनना चाहते हो तो सुनो। मैं मैं कामेश से प्यार करती थी, इसलिए मैंने उससे शादी कर ली।
नहीं, ये नहीं हो सकता, तुम झूठ बोल रही हो। इंसान जिंदगी में सिर्फ एक ही बार प्यार करता है, बार बार नहीं।
मैंने भी एक ही बार प्यार किया है, एक ही आदमी से, और वो है
कामेश।
और मुझसे मुझसे जो प्यार किया वो धोखा था, मुझसे जो शादी करने का वादा किया था वो झूठ था, मेरे साथ जो वक्त गुजारा, जो घड़ियां बिताई वो सब नाटक था। हाँ
हाँ राम बाबू, तुम्हारे साथ जो मैंने प्यार किया वो धोखा था, इसलिए तुम मुझे भूल जाओ। तुमसे शादी करने का वादा झूठ था, इसलिए मुझसे नफरत करो। तुम्हारे साथ जो वक्त गुजारा वो वो सिर्फ नाटक था, इसलिए इसलिए मुझे धिक्कार दो।
ललिता,
तुम्हें याद है गांव से जाते समय तुमने क्या कहा था? जब तुम वापस आओ तो मैं तुम्हें दुल्हन के रूप में नजर आऊं। देखो, मैं इस वक्त एक दुल्हन के रूप में ही हूं। मुझे आशीर्वाद दो।
मैं क्या आशीर्वाद दूं? जिसका दिल जल रहा हो, जिसकी दुनिया उजड़ गई हो, वो किसी को क्या आशीर्वाद दे सकता है?
संसार का नियम है कि जब कोई दुल्हन के रूप में सामने आए तो उसे आशीर्वाद दिया जाता है, चाहे वो दुश्मन ही क्यों ना हो।
आओ, तुम सिर्फ मेरी बीवी को आशीर्वाद दे रहे हो, पति पत्नी दोनों को साथ में आशीर्वाद देना चाहिए। लो झुक गया। आओ आओ ललिता, तुम जब से मेरी बीवी बनी हो लोग हमसे जलने लगे हैं। नहीं, हमें इन जलने वालों के बीच में नहीं रहना चाहिए। चलो यहां से कहीं दूर चले जाते हैं। ललिता, अक्सर दूल्हा दुल्हन अपनी सुहाग रात किसी सजे हुए घर में या किसी बड़े होटल के नरम नरम बिस्तर पर गुजारते हैं, लेकिन अपनी सुहाग रात का कुछ स्टाइल निराला है। हम रेल के इस उछलते कूदते हुए डब्बे में गुजार रहे हैं। और ललिता, मैंने सुहाग रात का पूरा प्रोग्राम तैयार कर लिया है। तो सुनो, निशानपुर स्टेशन जब आएगा तो हमारा प्रेम शुरू हो जाएगा। कालकुंडा स्टेशन के आते ही मैं तुम्हारे नरम नरम गाल पर चुम्बन ले लूंगा। निकटपुर स्टेशन जब आएगा तो हम दोनों एक दूसरे के बिल्कुल निकट आ जाएंगे। चिरागपुर स्टेशन के आते ही हम बत्ती टक बुझा देंगे। दरियापुर स्टेशन जब आएगा तो हम दोनों एक दूसरे के प्यार के दरिया में डूब जाएंगे। बोलो कैसा लगा मेरा ये डायलॉग? आओ <laughs> स्टेशन आ रहा है, मैं जा रहा हूं, तुम बैठी रहो। मैं गया हल्लाया, मैं गया हल्लाया, मैं गया।
हरामजादे, कमीने, भाग मत, वरना मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगा।
कमीने, भाग के कहां जा रहा है? आज तुझे मेरे हाथ से कोई नहीं बचा सकता। भाग मत। नीच कमीने, मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। तुझे जान से मारने के लिए मैं कहां से तेरा पीछा करता आया हूं। तूने मेरी बहन की जिंदगी बर्बाद कर दी, उसे झूठे प्यार के जाल में फंसाया, धोखा दिया और भाग गया। और उसने शर्म के मारे घबराकर आत्महत्या कर ली। कमीने, मैं तुझसे अपनी बहन की बेइज्जती और मौत का बदला लूंगा। मैं तेरे टुकड़े टुकड़े कर दूंगा, समझा कुत्ते।
ने जाती बचाव के लिए सुरेश का खून किया, लेकिन फिर भी कत्ल करना एक जुर्म है जो कामेश्वर के हाथों हुआ। इसलिए अदालत उसे सात साल कैद बामुशक्कत की सजा देती है।
हाँ। ललिता, मैं जानता हूं कि तुम्हें बहुत अफसोस है कि शादी के बाद हम एक रात भी साथ में ना गुजार सके, मगर तुम फिक्र मत करो, सिर्फ सात साल की तो बात है, और ये सात साल तो सात मिनट की तरह गुजर जाएंगे। आओ आओ आओ।
जानकी,
नहीं, छोड़ दो मुझे, छोड़ दो, मुझे मत जाने दो।
जानकी क्या कर रही है? जानकी नहीं।
ये क्या जानकी, तुम खुदकुशी करना चाहती हो? किसके लिए? जिसने तुम्हारी कुर्बानियों को ठोकर मार दी उसके लिए?
बहन, हम इसे लाख समझाएं, लाख दिलासा दें, लेकिन ये अपनी बहन को भुला नहीं सकेगी। आप इसकी माँ की तरह हैं, इसे संभालिए वरना ये घुट घुट के मर जाएगी।
मैं क्या कर सकती हूँ?
इसे बहू बना लीजिए अपनी। जब माँ को लड़की पसंद है, बेटे को पसंद है, तो फिर देर किस बात की। और जब घर की जिम्मेदारियों का बोझ सर पे पड़ेगा तो दिल का बोझ खुद ब खुद हल्का हो जाएगा।
हाँ
क्या?
हाँ बेटा, मैंने सोचा था कि तुम्हारे वापस आते ही मैं इस बारे में खुद तुमसे बात करूंगी, लेकिन मौका ही नहीं मिला। मगर बेटा, जिस दिन ललिता ने उस बदमाश के साथ शादी की थी, उसके एक दिन पहले मैंने जानकी से तुम्हारी शादी की बात छेड़ी थी और वो बड़ी खुशी से राजी हो गई थी।
जानकी, ललिता ने शादी से पहले तुम्हें कुछ नहीं कहा?
नहीं, अगर मुझसे कहा होता तो क्या मैं यह शादी होने देती? कभी नहीं।
अच्छा एक बात बताओ, शादी से पहले कोई खास बात या कोई ऐसा वाकया जो तुम्हें याद हो?
शादी से एक रात पहले वो मेरे पास ही थी। हम दोनों काफी देर तक बातें करते रहे। इस तरह काफी वक्त गुजर गया। बस, और दूसरे दिन उसने कामेश से शादी कर ली। मेरी समझ में आज तक नहीं आया कि ललिता ने ऐसे क्यों किया।
लेकिन मेरी समझ में आ गया है।
तुम बिल्कुल सही सोच रहे हो राम, तुम्हारा अंदाजा बिल्कुल सही है। ललिता को जब पता चला कि जानकी तुमसे प्यार करती है तो उसने अपनी बहन की शादी का रास्ता आसान करने के लिए उस जलील कामेश से शादी कर ली और खुद को दुनिया की नजरों में गिरा लिया। कितना बड़ा बलिदान दिया उसने, और कोई उसके बलिदान को समझ तक न सका।
मगर चाचा जी, उसके बगैर मैं कैसे रह सकूंगा? अब मेरी जिंदगी में रहा ही क्या है?
यही सवाल जानकी भी कर रही थी जो तुम कर रहे हो। वो तो अपनी जिंदगी भी खत्म करना चाहती थी, मगर ललिता ने इतना बड़ा बलिदान इसलिए नहीं दिया कि तुम लोग जिंदगी से मायूस होकर खुदकुशी कर लो, बल्कि इसलिए दिया कि तुम दोनों एक दूसरे के हो जाओ, एक दूसरे का सहारा बनो। तुम्हें ललिता की उस कुर्बानी की इज्जत रखनी होगी जिसके लिए उसने अपने आप को जीते जी मार डाला। और मरने वालों की आखिरी तमन्ना को ठुकराया नहीं करते बेटा। तुम जानकी से शादी कर लो, तुम्हारे लिए यही एक रास्ता है।
वाह वाह वाह, रिकॉर्ड तोड़ दिया। पांच साल की प्रैक्टिस में सब मुकदमे जीते, एक मुकदमा नहीं हारा। आपने वकील बनकर वकीलों का नाम रोशन कर दिया सर, और मैंने आपका क्लर्क बनके क्लर्कों का नाम रोशन कर दिया।
मुझे बिस्किट ला के दो, मुझे बिस्किट ला के दो,
मुझे सेब चाहिए, संतरा चाहिए,
मुझे बर्फी चाहिए, पेड़ा चाहिए।
अरे चुप हो जाओ बच्चों, खामोश। देखो
अरे कहाँ चले गए सबके सब? चलो जल्दी खाना
जानकी
देखो, मैं इन बच्चों से कितना प्यार करती हूँ, उनको खुश रखने के लिए हर चीज ला कर देती हूँ, लेकिन माँ की एक आवाज सुनते ही सब भाग जाते हैं।
हाँ जानकी, क्योंकि तुम उनकी माँ नहीं हो। बच्चे दुनिया में सिर्फ अपनी माँ के होते हैं, किसी और के हो ही नहीं सकते।
हाँ ठीक कहा तुमने, मुझे बच्चों से इतना प्यार है, मगर भगवान मुझे औलाद क्यों नहीं देता? मैं रोज उसकी पूजा करती हूँ, औलाद की भीख मांगती हूँ, फिर भी मुझे औलाद का सुख क्यों नहीं देता? तुम्हारे आत्मा रब को बच्चा नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी भगवान उसे औलाद दिए जा रहा है। ये कैसा इंसाफ है उसका?
हे जानकी, हमारी शादी को कितनी मुद्दत हुई है? सात साल। हाँ, कोई सत्तर साल तो नहीं हुए। अब भी औलाद आने का पूरा चांस है, राइट? तुम अब भी पहली रात जैसी दुल्हन लगती और भगवान की दया से अपनी चमक में भी कोई फर्क नहीं पड़ा, बिल्कुल हीरो लगता हूं। अरे नोट this point. अरे भाई जवानी सलामत है तो बच्चे कभी भी आ सकते हैं, एम आई राइट? घर की खेती है और जब फसल उगाने की जल्दी हो तो खेतीबाड़ी शुरू कर देनी चाहिए। मौसम भी अच्छा है, क्या ख्याल है? अरे क्या ख्याल है?
क्यों बे सोमवार, तू मंगलवार और बुधवार को क्यों मार रहा है?
पिताजी बुधवार ने कल गुरुवार और शुक्रवार को मारा था, विश्वास नहीं तो शनिवार से पूछो।
शनिवार, दूसरे अबे कैलेंडरों की औलाद, जाओ यहाँ से, झगड़ा मत करो, निकलो यहाँ से, निकलो यहाँ से।
ए जी सुनिए ना, भगवान ने हमें छह बच्चे दिए और हमने छहों के नाम हफ्ते के दिनों पे रखे। बस एक रविवार की कमी है। अगर भगवान की दया से लड़की हो जाए तो हम उसका नाम रविवार ही रखेंगे।
रविवार छुट्टी का दिन होता है, इस नाम का कोई बच्चा इस घर में नहीं चाहिए। पहले ही छह बच्चे छह साल के कैलेंडरों की तरह मेरे गले में लटके हुए हैं।
ए जी सुनिए ना, मुझे इतवार चाहिए, दे दीजिए ना।
अरे मार डाला।
मुझे इतवार चाहिए, मुझे लड़की चाहिए, दे दीजिए ना।
यार लड़की तो मुझे भी पसंद है, लेकिन बाहर की।
अरे सुनिए, हे भगवान, कैसा बेकार मियाँ दिया है तूने।
साहब ने कहा था कि बच्चों को कंपटीशन शुरू होने से आधा घंटा पहले पहुंच जाना चाहिए।
मुझे मालूम है, तुम बात मत करो, बल्कि याद करते रहो कि वहां जाकर तुम्हें क्या करना है, और पूरी कोशिश करना कि पहला इनाम तुम्ही को मिले।
पहला इनाम? एक मिनट अभी बताता हूँ, मिलेगा कि नहीं। चीत चीत चीत, एडवांस में बताता हूँ मम्मी, पहला इनाम आपका बेटे को ही मिलेगा और किसी को नहीं मिल सकता। Your honour, आज जिस इंसान को आपका कानून मुजरिम ठहरा रहा है, उसे मुजरिम बनाया किसने? हालात ने, उसकी गरीबी ने, उसकी मजबूरी ने और समाज की बढ़ती हुई बेकारी ने। अगर वो मुजरिम है तो आपका समाज भी मुजरिम है। Your honour, सिर्फ सजा देने से जुर्म खत्म नहीं होता जज साहब। जुर्म तो एक जहरीला पेड़ है, काटना है तो उसकी जड़ को काटिए, टहनियां काटने से कुछ नहीं होगा। इसके अलावा और मुझे कुछ नहीं कहना। That's all your honour.
In today's mono acting, the first prize was given to Master Gopi, who acted as a lawyer.
शाबाश बेटे, वकील की एक्टिंग बहुत अच्छी की। God bless you.
Sir record break हो गया, बच्चा होने वाला है।
किसे? तुम्हें?
आ, मुझे नहीं, मेरी बीवी को। अरे भाभी जी, आपसे कितनी मर्तबा कहा है कि ये संतान व्रत पूजा मत करवाया कीजिए, मगर आप नहीं मानी। ये देखिए, रात को क्या सोया कि सुबह होते ही ये कच्ची कैरियां आया है, कैसे गपागप खा रही है और कह रही है कि मुझे फिर होने वाला है बच्चा।
सचमुच सुंदरी, तुम कितनी भाग्यशाली हो।
है? भाग्यशाली? अरे मेरा दुर्भाग्य शुरू हो गया।
आत्माराम, तुम तो यूं कह रहे हो जैसे पूरा दोष इसका है।
हाँ सर, इसी का दोष है, रात को पुचकार के बुला लिया, इसीलिए कह रहा हूँ कि बच्चा गिरा दे।
बच्चा गिरा दूं? मैं मर भी जाऊंगी तब भी ये बच्चा पैदा करके रहूंगी।
और मैं बच्चा गिरवा के रहूंगा।
मैं पैदा करके रहूंगी।
और मैं गिरवा के रहूंगा।
मैं पैदा करके रहूंगी।
सर, इस गिरवाने और पैदा करवाने का फैसला अब आप ही करिए।
ठहरो, इस बात का फैसला मैं करूंगी। मैं शाम को बताऊंगी कि सुंदरी को क्या करना चाहिए।
ठीक है, चलो जी।
चलो जी। छू मत, अगर तूने छू लिया तो बच्चा जुड़वा हो जाएगा। तू उधर जा, मैं इधर।
हुजूर, क्या मैं जान सकता हूँ कि आज शाम को जज साहिबा क्या फैसला करने वाली है?
बताऊं?
हम्म।
आत्माराम को तो बच्चा नहीं चाहिए, मगर उसकी पत्नी को चाहिए।
हम्म हम्म
वो किसी भी हालत में बच्चा पैदा करके ही रहेगी।
तो फिर आपने क्या फैसला किया?
मैंने तकदीर से तो लड़ नहीं सकती, इसलिए मैंने ये फैसला किया है, पैदा होने के बाद बच्चा वहां नहीं रहेगा, हमारे पास रहेगा। उस बच्चे को हम गोद ले लेंगे।
अरे वाह, आज पहली बार ऐसे लग रहा है कि मैं जानकी से नहीं किसी होशियार वकील की अक्लमंद बीवी से बात कर रहा हूं। जानकी, तुम्हारे इस फैसले से मैं बहुत खुश हूं।
भाभी जी, आप ये क्या कह रही है?
हाँ, ठीक कह रही हूँ। सुंदरी बच्चे को जन्म देगी, मगर उस बच्चे को हम गोद ले लेंगे। उसके बदले हम तुम्हें ये दस हजार रुपया देते हैं।
दस हजार रुपए? अरे भगवान, आज तो ऐसा लग रहा है कि तूने रिकॉर्ड नहीं बल्कि रिकॉर्ड प्लेयर ही तोड़ दिया। अरे मेरी धन लक्ष्मी, आज तक तो मैं ये समझता रहा कि मुझे तेरे पेट से नुकसान के सिवा और कुछ नहीं मिला, मगर आज दस हजार रुपए पाने के बाद मुझे ऐसा लग रहा है कि तेरे पेट में बच्चा नहीं बल्कि लॉटरी का टिकट है। भाभी जी, भाभी जी, आप तो अगले साल की बुकिंग भी करवा लीजिए।
चुप रहो जी, ऐसी बेहुदा बातें करते शर्म नहीं आती? भाभी, मैं तुम्हारे जज्बात समझती हूँ। तुम्हें अपनी सुनी गोद में एक बच्चा चाहिए और मुझे खुशी है कि वो बच्चा मेरा होगा। मैं राजी हूँ भाभी। अच्छा, मैं बाजार चलती हूँ, कुछ नहीं।
आज से ना तुम बाजार जाओगी ना घर का कोई काम करोगी।
तो भाभी घर का काम कौन करेगा?
तुम हाँ। करोगे।
मैं?
आज से इनके पेट में जो बच्चा है वो हमारा है, हम देखभाल करेंगे। और सुनो, ये हमारे घर में रहेगी और डॉक्टर का इंतजाम भी हम करेंगे, समझे?
समझ गया, समझ गया, समझ गया। अरे तू कितनी भाग्यशाली है मेरी संतान लक्ष्मी। मैं सोच रहा हूँ कि मेरे पेट में बच्चा होता तो मुझे दस हजार और मिल जाते।
राम बाबू, इतने बड़े वकील होने के बावजूद आपने यहाँ आने की तकलीफ की, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
It's all right. Anandpur में जो आपकी जमीन जायदाद है उसके कागजात हैं आपके पास?
हाँ हैं।
हाँ।
आनंदपुर की फाइल लाओ।
May I come in sir?
Yes.
ये लड़की यहाँ कब से काम करती है?
पिछले पांच साल तक ये बंबई की ब्रांच में थी। बहुत ही ईमानदार और होशियार लड़की है। हमने इसे यहाँ ट्रांसफर करवा लिया है। ये इसकी खुशकिस्मती है कि इसे आते ही यहाँ सेक्रेटरी की जगह मिल गई। लेकिन जहां तक इसकी अपनी जिंदगी का ताल्लुक है, बेचारी बहुत ही बदनसीब है।
क्यों?
जिस रोज इसकी शादी हुई उसी रात इसका पति गिरफ्तार हो गया। सुना है शादी से पहले इसके पति ने किसी लड़की को धोखा दिया था, उसकी जिंदगी बर्बाद की थी। उस लड़की के भाई ने इस पर हमला किया और इसके पति ने अपने बचाव में उसका खून कर दिया।
अरे गोपी, तुम यहाँ कैसे?
हम तो यहीं रहते हैं, मगर आज हम घर छोड़ के जा रहे हैं, तो मैंने सोचा अपने दोस्तों से मिल लूं।
ललिता, तुमने मुझे आज बरसों बाद देखा और देखते ही घर बदलने का फैसला कर लिया।
जिन्होंने एक बार आंधी और तूफान से चोट खाई हो, वो दोबारा तूफान आने से पहले ही घर बदल लिया करते हैं।
जाने से पहले सिर्फ एक सवाल का जवाब देती जाओ। मैंने जिंदगी में सिर्फ तुमसे प्यार किया है, दीवानावार प्यार, और तुमने उस प्यार का खून कर दिया और उसी खून को सिंदूर बनाकर अपनी बहन के मांग में भर दिया। यह अधिकार तुम्हें किसने दिया? खुद मेरे जीवन से निकल गई और अपनी बहन को मेरी जिंदगी में छोड़ गई। यह हक तुम्हें किसने दिया? मुझसे पूछे बगैर मेरे प्यार का फैसला कर दिया, मेरे सपनों को तोड़ दिया, मेरी आशाओं का खून कर दिया। यह आजादी तुम्हें किसने दी?
अधिकार, हक, आजादी। राम बाबू, जिंदगी में किसी चीज को जब अपना समझ लिया जाता है तो उसके बारे में फैसला करने का हक, अधिकार, आजादी उस इंसान की अपनी होती है। तुम्हारे प्यार और तुम्हारे शराफत पर मुझे पूरा विश्वास था और उसी पल पर मैंने ये कदम उठाया। क्या क्या ये मेरी भूल थी? मेरी बहन तुमसे बेहद प्यार करती है, यहाँ तक कि अगर तुम उसे न मिलते तो अब तो वो अपनी जान दे देती। मैं मजबूर हो गई। मैं अपनी बहन की चिता पर शादी के फेरे कैसे लगा सकती थी? मेरी बहन एक देवी है और उस देवी को तुम जैसा देवता ही जिंदगी की हर खुशी दे सकता है। इसीलिए मैं उसकी जिंदगी में तुम्हारी प्यार की रोशनी भरकर एक अलग दुनिया में चली गई।
दूसरों की जिंदगी में तो रोशनी भर दी तुमने, मगर खुद अंधेरों में भटक गई। एक गिरे हुए बदमाश किस्म के इंसान से शादी कर ली और फिर क्या, ये तन्हाई की जिंदगी गुजार रही है, जैसे इस दुनिया में बिल्कुल अकेली हो, कोई नहीं है तुम्हारा। नहीं ललिता, हर चीज की हद होती है। अब मैं तुम्हें यह जिंदगी गुजारने नहीं दूंगा। चलो मेरे साथ, अभी और इसी वक्त मेरे घर चलो।
नहीं, ये ये नामुमकिन है। उस घर पर मेरा नहीं, मेरी बहन का अधिकार है। अगर अगर वो जान गई कि उसकी खुशी के लिए मैंने सब कुछ किया था तो तो वो सदमा सह न सकेगी, अपने आप को खत्म कर देगी। और मैं जीते जी ये कभी ना होने दूंगी। उससे कभी पता ना चले कि मैं यहाँ हूँ, इस शहर में। इसलिए मैं ये घर छोड़कर यहाँ से दूर चली जा रही हूँ राम बाबू।
तो तुम हमें छोड़कर जाना चाहती हो। अब तक हम ये समझ रहे थे कि तुम सुखी हो, चैन की जिंदगी गुजार रही, तो एक तरह से मन को समझा लिया था। मगर अब तुम्हारी असलियत जानने के बाद क्या मेरी हालत पागलों जैसी नहीं हो जाएगी? और मुझे इस हालत में देखकर क्या तुम्हारी बहन का सुख चैन खाक में नहीं मिल जाएगा? क्या इसलिए तुमने बलिदान दिया था? क्या तुम्हारी कुर्बानी देने का यही मकसद था?
नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दूंगी, कभी नहीं होने दूंगी। ठीक है, मैं यहाँ एक शर्त पर रहूंगी, दीदी को कभी ना पता चले कि मैं यहाँ हूँ। वो यही समझे कि ललिता बरसों पहले मर चुकी। बताओ, इस राज को राज रख सकोगे?
ठीक है ललिता, मैं जानकी को कभी नहीं बताऊंगा कि तुम यहां हो, लेकिन मेरी भी एक शर्त है। मुझे इतना अधिकार दो कि तुम्हारे दुख दर्द में तुम्हारे काम आ सकूं, सिर्फ इंसानियत के नाते से।
One two three.
मैं तुमसे एक बात पूछना चाहता हूं,
क्या?
गोपी का बाप कौन है? बोलती क्यों नहीं? चुप क्यों?
ये ये इन बातों का वक्त नहीं। तुम यहाँ ज्यादा देर ठहरोगे तो तो अड़ोस पड़ोस में देखने वालों के मन में शक पैदा हो सकता है। इसलिए अगर बुरा ना मानो तो मेहरबानी करके यहाँ से चले जाओ, चले जाओ।
जवानी आई मस्त मस्त बिन पिए।
भाई।
हम्म।
ये तुम्हारी आंख क्यों फड़क रही है सिग्नल लाइट की तरह?
जब कोई मर्द मुझे छूता है तो मेरी आंख अपने आप फड़कने लगती है। चौदह साल की उम्र से मुझे ये आदत पड़ गई है।
अच्छी आदत है, ऐसी फड़काती रहो। तुम हो कौन?
मैं आया हूँ।
तुम आया नहीं हो, तुम कुछ हो।
मैं यहाँ काम के लिए आई हूँ। जानकी देवी ने सुंदरी जी की देखभाल के लिए मुझे यहाँ रखा है। हाँ। हाँ?
सुंदरी यानी कि मेरी बीवी, तो मेरी भी देखभाल करो ना।
तुम्हारी देखभाल वो कैसे? हाँ?
वो ऐसे, तुम अकेले में आना, मैं तुमको समझाऊंगा कैसे।
नहीं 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 नहीं, वो नहीं, वो तो ठीक है, लेकिन जानकी देवी और तुम्हारी बीवी को मालूम पड़ गया तो मुझे डांटेंगी।
नहीं, अरे कैसे डांटेंगी, मैं ऐसी तरकीब भिड़ाऊंगा कि वो तुम्हें मेरे पास भेजे ही भेजे।
हाँ, तुम बड़े चाले हो जी। आ, आ, मेरा हाथ नहीं दबाना वरना मेरी आंख और जोर से यूं फड़केगी।
अरे अरे तुम तो बड़ी फड़कीली हो, बड़ी चमकीली हो, बड़ी नमकीली।
धतूरे शहीद सात साल की जेल काट कर आ गया।
गुरु आजादी मुबारक हो।
आओ, तू मेरा सच्चा वफादार चमचा है। मेरी धर्म पत्नी भारत की नारी मुझे लेने नहीं आई, लेकिन तू आ गया।
गुरु, ललिता यहाँ एक ऑफिस में काम कर रही है।
कटोरे, ललिता यहां है, आओ तो खींचो रिक्शा उसके पास। आओ
गुरु, वो रही।
आओ।
तुम
क्यों झटका लगा?
तुम तुम जेल से आजाद कब हुए?
तुम शायद मेरी आजादी की तारीख भूल गई, लेकिन पुलिस नहीं भूली। चलो घर चले।
आ, ये ऑफिस है, कोई गड़बड़ मत करना। देखो तुम जाओ, मैं बाद में आऊंगी। मुझे काम करने दो प्लीज।
क्या काम करेगी? पति सात साल के बाद जेल से रिहा होकर आया और पत्नी उसका स्वागत करने के बजाय कहती है काम करने दो। देखो ललिता, सीधी तरह से घर चलो, वरना अगर मेरे अंदर का जानवर जाग गया तो मैं इस ऑफिस की बजा दूंगा, सबका बैंड बजा दूंगा मैं।
प्लीज, मैं बॉस को खबर करके आती हूँ, तुम गड़बड़ मत करना।
हाँ दोस्तों, पति बनना मुझसे सीखो। अगर अपनी पत्नी को कंट्रोल में रखना है तो उसे कभी कभी डांटो, गाली दो, मारो, चाहे उसका कसूर हो या ना हो। आओ आओ आओ। हाँ, सोडा, गोली सोडा। आओ ललिता, ये किस्मत भी कितनी हरामी है। सात साल पहले तुम खुद मेरे पास आई, मुझसे शादी की, लेकिन इससे पहले कि मैं तुम्हें अपनी बाहों की जेल में कैद कर लेता, इस जालिम भगवान ने मुझे पुलिस की जेल में कैद कर दिया, मुझे निकम्मा बना दिया।
मूंगफली, छी, मुझे तुम जैसी कली चाहिए। मुझे तुम्हारी भूख है। आज मैं तुम्हें खाऊंगा, तुम्हें पीऊंगा। आओ आज हम दोनों अभी इसी वक्त दिन में सुहागरात मनाएंगे।
Mummy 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 mummy
mummy कबाब में हड्डी। बेटा जब किसी पड़ोसी के घर में जाते हैं ना तो मम्मी टम्मी रम्मी नहीं बोलते, मुझे अंकल बोलते हैं, इनको आंटी बोलते हैं। जैसे घंटी वैसे आंटी। बोलो
मम्मी, ये कौन है?
आओ फिर मम्मी। अबे अंकल बोल, आंटी बोल, बंदर के।
मेरे घर में मुझे डांटने वाले तुम कौन होते हो? तुम ही बंदर हो।
आओ भड़क गई। ये तुमको माँ क्यों कह रहा है, चक्कर क्या है? देखो इस वक्त मुझे बहुत चढ़ी हुई है, सीधे से बोलो वरना बहुत मारूंगा मैं तुम्हें। बोलो। मैं कुत्ते की तरह भौंक रहा हूं, तुम चुप खड़ी हो पुतले की तरह। ये तुमको माँ क्यों कह रहा है? ये कौन है?
ये ये मेरा बेटा है।
बेटा गोद लिया इसको?
नहीं, मैंने इसे जन्म दिया है।
तुम जन्म कैसे दे सकती हो? सात साल तक मैं जेल में था, सुहाग रात हमने मनाई नहीं। मैंने तो सिर्फ तुमको मंगलसूत्र पहनाया था, तुम सिर्फ मेरी बीवी बनी थी। बोलो तुम मां कैसे बन गई? मेरे जाने के बाद इतने दिन किसके साथ गुजारे तुमने?
तुम गलत सोच रहे हो। तुम्हारा मंगलसूत्र पहनने के बाद मैंने मैंने कोई गलत कदम नहीं उठाया।
आओ, इसका मतलब है मंगलसूत्र पहनने से पहले ही पाप कर लिया था।
कामेश, शायद तुम्हें याद होगा, शादी से पहले मैंने तुमसे वादा लिया था कि न तुम मेरे गुजरे हुए कल के बारे में कभी पूछोगे और न मैं तुम्हारे कल के बारे में पूछूंगी, इसलिए तुम्हें कुछ पूछने का हक नहीं।
खामोश! पत्नी पति की गैर मौजूदगी में बच्चा पैदा करे तो क्या पति चुप रहेगा, दुनिया चुप रहेगी? है? मैंने अपनी जिंदगी में कई कंवारी लड़कियों को बर्बाद किया, लेकिन ऐसी लड़की को छुआ तक नहीं जो पहले से ही बर्बाद हो। और ऐसी ही लड़की मेरे घर में पत्नी बनकर आए तो क्या मैं चुप रहूं? बोलो, ये पाप तुमने किसके साथ किया?
कामेश,
आओ राम बाबू, स्वागतम स्वागतम। आप बिल्कुल सही वक्त पर आए। पहले भी आपने एक वकील की हैसियत से मुझे बचाया था, आज जब मुझे एक इंसाफ करने वाले की जरूरत आन पड़ी तो तुमने एंट्री मारी। अब एक मसले का हल करो। जिस दिन मेरी शादी हुई उस दिन मुझे किसी खास काम से जेल जाना पड़ा और सात साल जेल में आराम करने के बाद जब मैं लौट कर आया, ये जो मेरी बीवी सात साल तक बेवा की शक्ल में थी, तीन फुट का लौंडा खड़ा करके बोलती है कि वो उसका बेटा है। ऐसा कभी हो सकता है क्या? हो सकता है क्या? अब तुम इंसाफ करो।
राम बाबू, ये पति पत्नी का जाती मामला है, आप कृपा करके इसमें दखल ना दे तो बेहतर होगा। प्लीज आप इस वक्त यहाँ से चले जाइए।
चुप है, क्यों जाए? ये मेरे वकील हैं, मेरी तरफ से तुमसे सवाल पूछेंगे। जहां तक इनकी फीस का सवाल है वो मैं तुम्हारी पगार मिलते इनको दे दूंगा। वकील साहब पूरी तरह छानबीन करना। सुसरी पूरी बोतल लगाई थी, सबकी सब उतर गई। अब मैं जरा लगा के आता हूं, तब तक तुम लगा रहे हो। हा? आओ।
मम्मी मम्मी
रो मत बेटे, रो मत।
ये कौन आदमी है? इसने तुम्हें डांटा, तुम्हें मारा। मुझे क्यों मना करते हैं कि मैं तुम्हें मम्मी न बोलूं? क्या मैं तुम्हें मम्मी न बोलूं?
नहीं बेटे, बोल, तू मुझे मम्मी ही बोल, मम्मी ही बोल।
ललिता, क्यों इस मासूम पे जुल्म कर रही है? इससे यह नहीं मालूम कि इसका बाप कौन है और मां को मां कहते हुए डरता है। कब तक ये चलेगा? जिंदगी में दुख और तकलीफें तो आती रहेंगी, लेकिन अपने दुख और तकलीफों के बोझ तले बच्चों की जिंदगी को कुचल देना न सिर्फ गलत है बल्कि सरासर जुर्म है। इसके सर पे हाथ रखने के लिए बाप का हाथ होना अब बहुत जरूरी है। तुम बता क्यों नहीं देती कि इसका?
बताती हूँ, ये गोपी हमारे प्यार की निशानी है, हमारे गुजरे हुए कल की तस्वीर है।
मैं जानता हूं ललिता, पहले ही जान गया था, लेकिन तुम्हारी जबानी सुनना चाहता था। हमारा ये बेटा जो हमारे प्यार की निशानी है, जिसे जिंदगी में बहुत आगे बढ़ना है, ये इस तरह सहम कर डर कर नहीं जी सकता। आज तक जो हुआ सो हुआ, लेकिन आज के बाद यह इस घर में नहीं रहेगा। मैं इसे अपने साथ अपने घर ले जाऊंगा।
नहीं, ये नहीं हो सकता। मैं मैं इसके बगैर नहीं रह सकूंगी और ना ये मेरे बगैर रह सकता है। मैं इसी के लिए तो जिंदा हूँ, यही तो एक बहाना है मेरे जीने का। अगर ये ना होता तो मैं तो मैं कब की मर गई होती। इसे जुदा मत करो मुझसे, इसे मेरे साथ ही रहने दो।
नहीं ललिता,
तुम्हें इसके सर की कसम, ये राज हम दोनों के दरमियान ही रहेगा। अगर किसी को ये बात मालूम हो गई तो वो दिन मेरी जिंदगी का आखिरी दिन होगा।
ठीक है, जो बात तुम्हें पसंद नहीं है वो राम की जबान पर कभी नहीं आएगी। मैं ये राज किसी पे कभी जाहिर नहीं होने दूंगा।
अंकल अंकल मत जाओ अंकल, मत जाओ अंकल, वो फिर आएगा, वो फिर मुझे मारेगा। अंकल मत जाओ अंकल, मत जाओ अंकल, फिर मुझे मारेगा, मत जाओ अंकल, प्लीज अंकल मत जाओ अंकल, प्लीज अंकल मत जाओ अंकल, प्लीज अंकल मत जाओ, मत जाओ अंकल।
डरो नहीं बेटे, आज के बाद तो तुम्हें छू भी नहीं सकेगा। मैं हूं ना तुम्हारे साथ। चलो घूम कर आते हैं, आइसक्रीम खाएंगे, चॉकलेट खाएंगे। हाँ ये मेरे एक दोस्त का बेटा है, वो इंग्लैंड में रहता है और वहीं बिजनेस करता है। क्यों बेटा, आंटी कैसी लगी?
अंकल आंटी अच्छी है, she is very fine.
हे भगवान, हे कृष्ण, कितनी अच्छी इंग्लिश बोलता है।
हे भगवान, आंटी कितनी अच्छी बात करती है।
<laughs> अच्छा अच्छा, मैं तेरे लिए मिठाई लाती हूँ।
अंकल आपका घर तो बहुत अच्छा है। अंकल अंकल वो कौन है? मैं जब से आया हूँ चपक चपक खाती ही जा रही है।
<laughs> गोपी बेटे, तुम्हारी आंटी को कोई बच्चा नहीं, और वो जो दूसरी आंटी है ना जो सेब खा रही है, उसको बच्चा होने वाला है। वो बच्चे को जन्म देगी और उसके बाद वो बच्चा हम ले लेंगे। इसलिए हम सुबह से शाम तक उसे फल खिलाते रहते हैं, दूध पिलाते रहते हैं।
अंकल आंटी को अपना बच्चा होगा और वो भी बहुत जल्द।
अरे वाह, तुम्हें कैसे मालूम?
मुझे मालूम है, मैं तो ये भी बता सकता हूँ कि लड़का होगा या लड़की। बताऊँ?
हाँ हाँ बताओ।
देखो, अगर चित आया तो लड़का, पट आया तो लड़की। अरे पट आया, इसका मतलब लड़की होगी। आंटी को लड़की होगी, लड़की होगी, लड़की होगी, लड़की।
लो बेटी।
जानकी, ये तो डंके की चोट पर कह रहा है कि तुम्हें लड़की होगी। हो सकता है इसकी जबान से निकली हुई बात सच हो।
बुजुर्गों का कहना है कि बच्चों की जबान भगवान की जबान होती है। भगवान करे इसके बाद सच हो।
मम्मी मम्मी वो आंटी बहुत अच्छी है, उन्होंने मुझे बहुत प्यार किया, मिठाई खिलाई, खाना खिलाया, आने ही नहीं दे रही थी, और तुम्हारी भी कितनी तारीफ की।
मेरी तारीफ की?
हाँ मम्मी, उन्होंने कहा तुम्हारी माँ बड़ी भाग्यवान है, बल्कि देवी है, जिसने तुम जैसे औलाद को जन्म दिया। लेकिन मुझे एक शर्त पर आने दिया कि मैं दोबारा फिर उनके घर जाऊं।
अच्छा,
हाँ मगर मम्मी मुझे बहुत हंसी आ रही थी, बड़ी मुश्किल से रोक रहा था।
क्यों?
वो हर बात में कहती थी हे भगवान हे कृष्ण।
तूने हंसकर उनका मजाक तो नहीं उड़ाया?
नहीं माँ, ऐसा मैं कभी कर सकता हूँ, बल्कि उल्टा मैंने भी उनको हंसाया। मैंने भी कहा हे भगवान हे कृष्ण।
आप जैसा कोई मेरी जिंदगी में आए तो बात ओ बात ओ बात। अरे आया तू आई, मगर आने में इतनी देर क्यों लगाई?
जाओ, तुम्हें मुझे आया कह के पुकारते हो? प्यार से मेरा नाम लेकर पुकारो ना।
अरे तू कहे तो मैं तुझे लैला कहकर पुकारूं।
You naughty.
ये भी खींचो ना, जो काम करोगी अधूरा करोगी, खींचो ना।
आ, आ, लेकिन पहले ये तो बताओ, तुम्हारे वो छह विलन बच्चे कहाँ हैं?
क्या मैंने उनको फिल्म के क्लाइमेक्स की तरह खंभों में बांध दिया है।
मंगलवार, पहले हम लोग ये रस्सी को चूहे की तरह काट के हम छुप जाएंगे, फिर जाके मम्मी को बुलाएंगे।
मेरी लैला,
मेरे मजनू।
अरे जब मैं तुम्हें छूता हूं ना तो मुझे ऐसा लगता है कि मैंने अपनी उंगली बिजली के पलक में लगा दी हो। अरे तुम लड़की नहीं, मोहब्बत का जनरेटर हो।
हटो, तारीफ करना तो कोई तुमसे सीखे।
चलो मम्मी को बुला के लाते हैं।
तुम्हारी शादी हुई?
अभी नहीं।
तुम्हारे बच्चे कितने हैं?
ठीक, शादी नहीं हुई तो बच्चे कहाँ से होंगे?
माँ
देखो पिताजी कब से आया के साथ ये कर रहा है।
अजी सत्यानाश जाए आपका, कीड़े पड़े, ये क्या हो रहा है? मैं घर में नहीं हूँ तो गुलछर्रे उड़ा रहे हो तुम। औरत घर से बाहर क्या गई और निकल आए, पर निकल आए तुम्हारे। और तू बड़ी शरीफजादी बनती है कुतिया, मेरे पति को छीनने आई है।
अरे तेरे पति में रखा ही क्या है? मैं चाहूँ तो हजारों की लाइन लग सकती है, ऐसी बात है मुझ में?
अरे तो जाना लगाना लाइन, मेरे पति के पीछे क्यों पड़ी है? मैं तेरी नाक और चुटिया काट कर।
अरे मेरी नाक और चुटिया का काटेगी? अपने पति को काट, उसे तो हर वक्त प्यार का बुखार चढ़ा रहता है।
अरे इनका बुखार तो मैं उतारूंगी, चल बाहर यहाँ से।
अरे अरे
हाँ हाँ चल जा जा यहाँ से।
अरे मेरी लैला, मेरी
कमीनी, तू यहाँ आई है तो फिर कभी सारे फसाद की जड़ तो।
अरे अरे सुंदरी, ये क्या कर रहे हो तुम? तुम क्यों उठी? तुमको बिस्तर से नहीं उठना चाहिए।
अरे भाभी, अगर मैं बिस्तर से नहीं उठती तो मेरे बिस्तर में न जाने क्या क्या हो जाता। ये आदमी ये आदमी उस आया के साथ भी कैसी कैसी हरकतें कर रहा था। छी छी छी।
तौबा तौबा, तुम आत्माराम का नाम रखे शैतान का काम कर रहे हो, तुम नरक में जाओगे।
अरे भाभी, ये पाखंडी तो नरक में जाकर भी वहां भी किसी आया को ढूंढ के शुरू हो जाएगा। भगवान करेंगे।
सुंदरी क्या हुआ? अरे तुम खड़े खड़े मुंह क्या देख रही हो? जाके डॉक्टर को बुलाओ।
डॉक्टर आया आया।
देखो भाभी, ये देखो, अभी भी आया को बुला रहा है, इनका सत्यानाश आई हो।
डॉक्टर जरा जल्दी जल्दी जल्दी।
सुंदरी पर कृपा करना, उसे बच्चा आराम से हो जाए तो मैं नंगे पैर तेरे दर्शन करने पहाड़ पर चढ़ कर आऊंगी। उस पर दया करना भगवान।
डॉक्टर जी, लड़का पैदा हुआ।
नो लड़का।
आ, तो लड़की पैदा हुई होगी।
नो लड़की, नो लड़की। एक्चुअली आपकी बीवी गर्भवती नहीं है।
गर्भवती नहीं है? लेकिन वो तो
दरअसल उसके पेट में गोला हो गया है।
अरे डॉक्टर जी, डॉक्टर जी देखिए क्या हुआ इनको।
ए, जब मैं बच्चे नहीं चाहता था तो तूने बच्चों की लाइन लगा दी, जब मुझे बच्चा चाहिए तो तूने पेट में गोला बना लिया।
तो इसमें मेरा क्या कसूर है?
अरे तेरा कसूर नहीं है तो क्या मेरा कसूर है? अरे आज तूने गोला पैदा किया है, बाद में फुटबॉल पैदा करना, उसके बाद वॉलीबॉल पैदा करना, उसके बाद क्रिकेट बॉल पैदा करना, फिर हम सड़क पर गेंदों की दुकान लगाकर नारे लगाएंगे, गेंदे ले लो चार चार आने, गेंदे ले लो चार।
मिस्टर आत्माराम, एक खुशखबरी, जानकी देवी माँ बनने वाली हैं।
हाँ, हाँ, हाँ।
हे भगवान, तेरा लाख लाख शुक्र।
आत्मा, क्या तुम सच कह रहे हो?
अरे सर, अगर झूठ बोलूं तो आत्मा को परमात्मा नर्क में डाले। डॉक्टर ने मुझे खुद बताया है कि जानकी भाभी मां बनने वाली है। Congratulation sir.
आंटी,
<laughs> क्यों मैम साहब, मुबारक हो। अब तो खुश हो ना, तुम्हारी जिंदगी भर की मुराद पूरी हो गई।
बहुत जल्द एक छोटी सी गुड़िया जैसी मुन्नी इस घर में आएगी।
भाई इस लड़के ने तो कमाल ही कर दिया, जो कहा वही हुआ।
ये तो मेरे लिए कृष्ण का अवतार बनकर आया है। इसने कहा और मैं माँ बन गई।
जम्मू रे हाँ गुरु, टीका की इच्छा हो रही है, जाके बीड़ी लाओ, जाओ।
बीड़ी वाले।
आओ,
आपका नाम क्या है? राम। आपका?
जानकी।
ओम भूर्भुवः स्वः तस्य।
आओ। तो राम बाबू जानकी देवी का पति है, यानी कि मेरा साड़ू है। जब एक साड़ू माल वाला है तो दूसरा साड़ू उसके माल पर झाड़ू फिरा सकता है। लॉली लॉलीता।
क्या है?
क्या है? अरे मेरे गुल के कुलचे, तुम मेरी कमाऊ पत्नी हो, मेरी दारू खत्म हो गई, मुझे पैसा चाहिए।
महीने के आखिरी दिन है, मेरे पास पैसा नहीं है।
आओ तो क्या हुआ, तुम्हारी बहना के पास बहुत सारा रुपया है।
बहन?
उससे मांग के लाओ।
अब तुम्हें कैसे मालूम कि मेरी बहन?
आओ मुझे और कैसे? हाँ, मुझे सब कुछ मालूम है। मैं कोई मामूली बदमाश थोड़ा ही हूँ। कई बार जेल में गया हूँ और कई बार जेल से बाहर आया हूँ। काम के लोगों की खबर रखना यही मेरा काम है। हाँ, मुझे मालूम है कि तुम्हारी बहना यही है, उसका पति वकील है और बहुत पैसे वाला है, लेकिन तुमने मुझे अभी तक क्यों नहीं बताया? खैर कोई बात नहीं, तुम अपनी बहना के पास जाओ और मेरे लिए पैसे लेकर आओ।
नहीं।
आओ, तुम जाती हो या मैं जाऊं तुम्हारी बहना के पास?
नहीं, मेरी बहन को पता भी मत चलने देना कि कि मैं यहाँ हूँ। भगवान के लिए तुम वहां मत जाना।
क्यों? ओ ओ आओ, राम बाबू को मालूम है कि ललिता यहाँ है, लेकिन इसकी बहना को नहीं मालूम होना चाहिए कि ललिता यहाँ है। लेकिन क्यों? ओ, ओ, आओ,
नहीं, तुम झूठ बोलते हो, ऐसा कभी नहीं हो सकता। मैं तुम्हारी इन बेहुदा बातों पर कभी विश्वास नहीं करूंगी।
आओ जानकी देवी, तुम अपने पति को इस कलयुग में राम का अवतार समझती हो और उस अवतार की राम की तरह पूजा भी करती हो। मैं भी अपनी पत्नी को देवी समझता हूँ और उस देवी का मंदिर यानी कि उसका घर यही है, इसी शहर में। आपको नहीं मालूम?
नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मैं कैसे मान लूं कि मेरी बहन ललिता इसी शहर में है, इनसे मिलती है और और मुझसे नहीं मिलना चाहती। तुम झूठ बोलते हो, चले जाओ यहाँ से।
हा? नहीं, अपनी आंखों से देखोगी तब तो विश्वास हो जाएगा ना। तो चलो मेरे घर और अपनी आंखों से देख लो कि तुम्हारे देवता राम और मेरी देवी ललिता का मधुर मिलन हो रहा है कि नहीं। चलो मेरे साथ।
हे भगवान, इसके बाद सच ना हो, झूठ निकले भगवान।
ललिता, अब मुझसे नहीं सहा जाता। मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकता कि तुम उससे डर डर के जिंदगी गुजारो। चलो आज ही तुम ये घर छोड़ दो।
नहीं, जल्दबाजी करना ठीक नहीं। आहिस्ता आहिस्ता सारी बातें खुद ब खुद दुनिया के सामने आ जाएं तो बेहतर है। और राम बाबू, एक विनती करती हूँ तुमसे, तुम यहाँ रोज रोज मत आया करो, वरना बात बिगड़ जाएगी। अगर दीदी को पता चल गया तो तुम्हारा बसा बसाया घर उजड़ जाएगा।
शाबाश, बहुत अच्छा नाटक चल रहा है यहाँ पर।
जानकी, तुम तुम यहां कैसे आ गई?
क्यों, मेरे आने से तुम्हारे प्रेम के नाटक में रुकावट पैदा हो गई या मोहब्बत के वातावरण को मैंने यहाँ आकर बर्बाद कर दिया? मैं तो सिर्फ सच्चाई मालूम करने आई थी और मैं मालूम हो गई। ललिता, मैंने मैंने हमेशा तेरी भलाई सोची। अरे भगवान से भी पूजा करती थी तो अपने लिए कभी कुछ नहीं मांगा, सिर्फ तेरी जिंदगी में सुख के लिए प्रार्थना करती रही और उसके बदले तो मेरा ही घर बर्बाद करने की कोशिश कर रही है, मेरे ही मां को उजाड़ने के सपने देख रही है। नहीं दीदी, मैं जो कभी मुझे दीदी कहा तो बेशर्म, तेरी जबान से निकला हुआ यह दीदी का शब्द कभी मेरी जिंदगी था, और अब अब मुझे इस शब्द से नफरत हो गई है। कलंकनी, अपने पति के होते हुए तुम मेरे पति को छीनना चाहती है।
बस करो, बहुत हो चुका, बहुत गालियां दे चुकी तुम ललिता को। तुमने अपनी बहन को समझा नहीं है जानकी। ये एक देवी है जिसे तुम्हें सुख देने के लिए खुद अपने मुकद्दर में अपने हाथ से दुख लिख लिए। इसने तुम्हें वो जिंदगी दी है जो भगवान भी तुम्हें नहीं देना चाहते थे। ललिता की असलियत जानने के लिए सच्चाई का जानना बहुत जरूरी है। ललिता ने
राम बाबू, क्या है सच्चाई? मैं बताऊं? तुमने इसे शहर में आज तक मुझसे छुपा कर रखा, यह सच्चाई है। तुम रोज यहाँ चुप चुप कर मिलने आते रहे, यह सच्चाई है। तुम इसके बेटी की परवरिश करते रहे और हमारे घर लाकर मुझसे झूठ बोलते रहे कि ये एक बड़े बिजनेसमैन का बेटा है, यह सच्चाई है। और अगर ये झूठ है तो मुझे आज तक कहा क्यों नहीं कि ये यही है इसी शहर में? मुझको बतलाने में कौन सी कयामत आ जाती? बोलो, खामोश क्यों हो?
चुप! जानकी, इस वक्त तुम्हारी समझ में कुछ नहीं आएगा, लेकिन एक दिन आएगा जब सारी सच्चाई खुद ब खुद तुम्हारे सामने आ जाएगी और उस वक्त उस वक्त तुम अपने बर्ताव पर बहुत पछताओगे। चलो यहां से।
मुझे बातों में फंसाने की कोशिश मत करो। मैं आज फैसला करके ही रहूंगी, या तो ये कमबख्त इस दुनिया में रहेगी या मैं।
जानकी,
खूब, बहुत खूब, क्या फिनिशिंग टच दिया उस पति ने। क्यों रे, तू इसीलिए चाहती कि तेरी बहनों को इस नाटक के बारे में ना पता चला? पर क्या गोल मोल नाटक है। तुम्हारा पति मैं, तुम्हारी बहना का पति वो, तुम्हारे पास तुम्हारी बहना का पति ना, इसलिए इस पति को उस पत्नी के पास अपनी पत्नी को बचाने के लिए प्रार्थना करने के लिए जाना पड़ता है, वरना उस पत्नी को वो पति नहीं मिलेगा और इस पति को ये पत्नी नहीं मिलेगी। छी छी छी, क्या बंडल नाटक है। उधर के पति को इधर की पत्नी के पास आना पड़ता है और इधर के पति को उधर की पत्नी के पास जाकर समझाना पड़ता है। अगर सब पति पत्नी सही ठिकाने पर रहे तो पति पत्नी में कोई गड़बड़ी ना हो। आओ
वाह वाह कामेश भाई, हमें भी एक ऐसी अच्छी खूबसूरत लड़की चाहिए। हम उसे अपने साथ अपना मुल्क ले जाना चाहते हैं, ऐसी ही अच्छी लड़की।
आओ, ये अच्छी है, छी, ये तो कच्ची है। मेरे पास इससे भी सच्ची लड़की है। आओ, मगर प्रॉब्लम, उसका एक छोटा ब, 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 भाई है जो हमेशा उसके पीछे लगा रहता है जैसे बछड़ा गाय के। तुम एक काम करो, तुम बछड़ा और गाय दोनों ही रख लो।
नहीं नहीं, हमें बच्चा बच्चा नहीं चाहिए, हमें सिर्फ लड़की चाहिए।
आओ ए?
अगर अच्छी है तो हम तुमको एक लाख रुपया देगा।
आओ, एक लाख?
हाँ।
बाप रे, एक लाख रुपए में तो शहर की सारी लड़कियां उठा के ले आऊंगा, बछड़े को अलग करके लड़की को थैले में डाल के तुम्हारे पास ले आऊंगा। तुम पैसा तैयार रखो, मैं गया और आया, मैं गया और आया, मैं गया।
ऐसी कौन सी जगह मुझे ले जाना चाहते हो जहां गोपी नहीं जा सकता? मैं मैं गोपी के बगैर नहीं आऊंगी।
आओ, ज्यादा होशियारी नहीं, पति से ज्यादा तुझे दूसरे की औलाद प्यारी हो गई। तुझे मेरा हुक्म मानना पड़ेगा, वरना। चुप है, इस पिल्ले को किसी अनाथ आश्रम में भर्ती कर दो, वरना मैं इसके नरम नरम गले को काट कर धड़ से अलग कर दूंगा। अरे मेरे गले की कच्ची जाति कहाँ है? छोड़ दो इसे और सीधी तरह मेरे साथ चलो, वरना इस हराम के पिल्ले के मैं बोटे बोटे कर दूंगा। अली,
ललिता, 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 मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि एक दिन तुम्हें इस हाल में देखना पड़ेगा।
राम बाबू,
जिंदगी भी कैसे कैसे रंग बदलती है। एक वो ललिता थी जो गांव की अल्हड़ शरारती लड़की थी, जो मेरे मन भा गई। वो मुझे चाहने लगी और मैं मैं उसके प्यार में डूब गया। और उसके बाद मैंने एक और ललिता को देखा जो किसी की बीवी बनकर मेरी दुनिया उजाड़ कर चली गई। मैं उससे बेहद नाराज हुआ और उसके बाद मुझे ललिता का असली चेहरा नजर आया। वो ललिता जिसने जिंदगी का जहर चुपचाप अकेले पी लिया, जिसने औरों के लिए अपने आप को कुर्बान कर दिया। तब वो ललिता मुझे एक देवी के रूप में नजर आई। और अब और अब
और अब उसी ललिता को तुम एक कातिल के रूप में देख रहे हो जिसने अपने पति का खून कर दिया और एक विधवा की शक्ल में तुम्हारे सामने खड़ी है, अपनी मौत का इंतजार कर रही है।
नहीं ललिता, मैं तुम्हें मरने नहीं दूंगा। मैं तुम्हारा केस लड़ूंगा, तुम्हें बचा कर रहूंगा। तुम मेरी सिर्फ इतनी मदद करो, इन कागजात पर दस्तखत कर दो।
नहीं राम बाबू, अब मैं जीना नहीं चाहती, क्योंकि अगर मैं जिंदा रही तो मेरी जिंदगी का दिया तुम्हारे घर को आग लगा देगा। इसलिए इस दिए को बुझ जाने दो, मुझे फांसी हो जाने दो, मर जाने दो मुझे।
अगर तुम्हारी जिंदगी का दिया बुझ गया तो एक जिंदगी और है जिसमें अंधेरा छा जाएगा, और वो है तुम्हारा बेटा गोपी। तुम्हें उसके लिए जीना होगा। हाँ ललिता, इस वक्त तो वो मेरे पास है, लेकिन जब भी मिलता है एक ही सवाल पूछता है, मेरी मम्मी कहाँ है, वो कब आएगी? और अगर उसे पता चलेगा कि वो कभी नहीं आएगी तो उसका क्या हशर होगा, वो तो पागल हो जाएगा। लो, जिद मत करो, इन कागजात पर दस्तखत कर दो।
ठीक है, मैं दस्तखत कर देती हूँ, लेकिन लेकिन एक शर्त पर।
बोलो।
अगर मैं जेल से रिहा हो गई तो मैं और गोपी यहां से दूर चले जाएंगे। तुम हमें रोकने की कोशिश नहीं करोगे।
खुशी से जाने दोगे?
लोगों ने इस संसार में देवी देवताओं की मूर्ति तो देखी होगी, अगर किसी को कुर्बानी की मूर्ति देखनी हो तो आकर ललिता को देखे। Your honour, जिन हालात में यह कत्ल हुआ, मेरी अदालत से दरख्वास्त है कि उन हालात को मद्देनजर रखते हुए इस मुकदमे का फैसला किया जाए। That's all your honour.
Aunty aunty, माँ जेल से छूट जाएगी ना?
क्या है? छूट जाएगी या फांसी होगी, मुझे क्या मालूम?
ठहरो मैं बताता हूँ, अगर पटाया तो छूट जाएगी। पटाया पटाया, छूट जाएगी, छूट जाएगी।
मुझे क्या सुना रहे? चले जाए यहाँ से। गोपी,
Gopi, Gopi, Janaki, क्या हो गया है तुम्हें? पागल हो गई हो? इस बच्चे ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? इसे दुख देने से, इसे नफरत करने से तुम्हें क्या मिल जाएगा?
दुख मैं दे रही हूँ, दुख तुम दे रहे हो, ललिता दे रही है, ये दे रहा है, तुम सब लोग मिलकर मुझे दुख दे रहे हो, और वो भी इस हालत में। भगवान मुझे मौत क्यों नहीं देता?
जानकी, तुम जानवर बन गई हो, बल्कि जानवर से भी बदतर, जो इस छोटे से बच्चे से बदला ले रही हो। आज तुमने इसे धक्का मारा है, कल तुम इसे जान से भी मार सकती हो। बेहतर है मैं इसे यहां से ले जाऊं। चलो।
चाचा जी, सुना आपने? मैं जानवर हूँ, मेरे अंदर का इंसान मर चुका है। क्या करूं, मेरे समझ में कुछ नहीं आता। इन सारी बातों का जिम्मेदार वो नीच ललिता है।
कि ललिता ने अपने सपनों को जला डाला और तुम्हारे संसार में रोशनी भर दी, और तुम उसी ललिता को नीच कर रही हो।
लेकिन उससे पहले सच्चाई जान लो जानकी, आज इस घर में तुम्हें नहीं बल्कि ललिता को होना चाहिए था। राम तुम्हारा नहीं, उसका पति होना चाहिए था।
ललिता ने अपने पति का खून किया, लेकिन उसने अपने आप को और अपने बच्चे की जिंदगी को बचाने के लिए यह कदम मजबूरन उठाया। इसलिए कानून की नजरों में यह कातिल नहीं, बेगुनाह है और यह अदालत इसे बाइज्जत रिहा करती है।
तुमने अपने बहन के लिए क्या कुर्बानी दी होगी, अपनी रातों की नींद हराम की होगी, अपना खून जलाया होगा, अपना पसीना बहाया होगा ना। मगर उस गरीब ने तुम्हारे लिए अपनी सारी जिंदगी जला डाली, अपने प्यार को, अपने मोहब्बत को तुम पर कुर्बान कर दिया। वरना ये जिंदगी जो तुम गुजार रही हो तुम्हें सपने में भी नसीब ना होती। तुम्हारी शादी से पहले राम और ललिता एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे, शादी करना चाहते थे, अपना घर बसाना चाहते थे, मगर तुम्हारे कारण वो घर बसने से पहले ही उजड़ गया, बर्बाद होकर रह गया। अब तुम भी फैसला करो। अरे जानकी,
ललिता, मैं तो जबान देकर मजबूर हो गया, वरना मेरा दिल, मेरा ज़मीर गवारा नहीं कर रहा कि मैं तुम्हें जाने दूं।
जिंदगी इसी का नाम है राम बाबू। कभी कभी इंसान को अपने दिल, ज़मीर, जज्बात सब कुछ मारकर भी जीना पड़ता है।
तुम्हें तो अपने आप को मारकर जीने की आदत पड़ गई है, मगर मैं क्या करूं? मैं तो मरकर भी तुम्हें, तुम्हारी कुर्बानी को, तुम्हारे प्यार को कभी नहीं भुला सकूंगा।
तुमने प्यार की बात की तो एक बात कहूं, मेरी बहन भी मुझसे बेहद प्यार करती थी। वो कहती थी कि मैं अपने हिस्से का काम भी करूंगी और तेरे हिस्से का भी करूंगी। तू सिर्फ पढ़, अपने हिस्से की भी पढ़ाई कर, मेरे हिस्से की भी। आज मैं तुमसे एक विनती करती हूँ कि तुम घर जाओ और मेरा प्यार जो तुम्हारे दिल में है और वो प्यार जिसकी वो हकदार है, दोनों मिलाकर उसको दे दो।
अच्छा ललिता, जैसी तुम्हारी मर्जी।
अंकल अंकल सीटी बज गई, ट्रेन छूटने वाली।
हाँ बेटा, ट्रेन क्या सभी कुछ छूटने वाला है। भगवान तुम्हें सुखी रखे। ललिता, मेरी एक आखिरी ख्वाहिश थी, अगर तुम पूरी कर सको तो गोपी से कहो कि वो एक बार मुझे पिता कहकर पुकारे।
ललिता दिमागी तवाजुन खो बैठी है, बार बार एक ही बात दोहरा रही है कि बस ललिता से मिलना चाहती है।
ललिता से?
हाँ, मैंने मजबूर होकर कहानी सुना दी पूरी।
आप आराम कीजिए।
जानकी, जानकी,
मिस्टर राम, आप इन्हें शांत करने की कोशिश कीजिए, वरना बात हमारे बस से बाहर होती जा रही है।
जानकी,
मैंने बहुत बड़ा पाप किया है, मुझे मेरे पापों का प्रायश्चित करने दो। मैंने मैंने अपनी ललिता पर बहुत जुल्म किया है, उसे एक बार बुलाओ, उसे माफी मांगने का एक मौका दिलवा दो, वरना मैं मर जाऊंगी। मेरा बच्चा भी जन्म लेने से पहले मर जाएगा। इनकी दिमागी हालत ठीक नहीं है मिस्टर राम बाबू। जिनको ये याद करेंगे उनको फौरन बुलाया जाए, हो सकता है इनकी हालत में कुछ फर्क पड़ जाए।
अरे मुखर्जी, मैं जरा जल्दी में हूँ, तुम अपनी मोटरसाइकिल मुझे दे दो, मेरी कार ले लो।
Okay, take it.
Lalita, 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 Janaki की हालत बहुत नाजुक है, वो सिर्फ तुम्हें याद करिए, एक बार उसे मिल लो वरना वो नहीं बचेगी। चलो जल्दी करो।
हाँ, चलो बेटे, Get the injection, go, hurry up.
Doctor,
Janaki Devi को लड़की पैदा हुई है, बच्चे तो सुरक्षित है, मगर उनकी हालत बहुत सीरियस है।
दीदी, दीदी,
जानकी, जानकी देखो तुमसे मिलने कौन आया है।
दीदी, मैं मैं तुम्हारी ललिता हूँ। ललिता, दीदी, ललिता, तुम आ गए। मैं इस लायक तो नहीं हूँ, मगर क्या तुम मुझे माफ कर सकती हो?
अरे किस बात की माफी? बस चुप, बात मत करो।
नहीं ललिता, मैंने अपनी बहन को पहचाना नहीं। उसने मुझसे प्यार किया और मैंने उस पर शक किया। मुझे माफ कर दो। सुनिए, मेरे बच्चे को लाइए।
इसे ललिता को दीजिए। ललिता, हमने माँ के बिना बचपन गुजारा। हमें मालूम है कि माँ का आंचल ना हो तो जमाने की धूप बचपन चला देती है। मैं नहीं चाहती हूँ कि मेरे बच्चे बिन माँ के रहे। ऐसा दोबारा मत होने देना। इस बच्चे को अपने आंचल का सहारा दे देना। समझना, इसे मैंने नहीं, तुमने जन्म दिया है। अपने जाती हुई बहन की तरफ से ये Tohfa स्वीकार कर लो ललिता। आज से तुम इसकी माँ हो। हाँ ललिता, तकदीर ने तुम दोनों को एक दूसरे के लिए बनाया था। मैंने खामखा बीच में आकर इस कहानी को बिगाड़ दिया, इसलिए इस कहानी को बीच में छोड़कर जा रही हूँ। मगर ललिता, तुम इस कहानी के अंत तक इनके साथ रहना। सुनिए, जो देवी आज से हमारी बच्ची की माँ बनने वाली है, उसकी माँ सुनी नहीं होनी चाहिए। इसलिए ललिता, तुम इस परिवार के लिए रोशनी बनकर आई हो, जिसके उजाले में गोपी, ये बच्ची, इस घर के सब लोगों को मिल जाएगा। मैं भी भाग्यशाली हूँ। जाते जाते इस देवी के दर्शन करके जा रही हूँ। दीदी।
ये तो कहो जीवन के सफर की आखिरी आरज़ू क्या है?
तुझसे पहले मैं उठ जाऊं, मैंने ये सोचा है।
अगले जन्म में दोनों मिलेंगे, अपना ये वादा है,
अपना ये वादा है।